आज के लेक्चर में आपको क्या-क्या पढ़ने के लिए मिलेगा, इंट्रोडक्शन अगर मैं बात यहां पर करूं, यह है आज के चैप्टर का इंडेक्स कि हम आज के चैप्टर में हम पहले नंबर पर तो ये देखेंगे कि प्री इंडिपेंडेंस फेज यानी कि आजादी से पहले भारत में किस तरीके से बैंकिंग सिस्टम वर्क करता था और क्या सच में आजादी से पहले भी हिंदुस्तान में बैंकिंग सिस्टम काम कर रहा था, अगर हां तो किस तरीके से और कितने, ये भी हम देखेंगे। आजादी के बाद बैंकिंग सिस्टम किस तरीके से काम किया या उसका डेवलपमेंट धीरे-धीरे कैसे हुआ, भारत का सबसे पहला बैंक क्या था उसके बारे में डिटेल में डिस्कशन करेंगे। प्रेसिडेंसी बैंक किन्हें कहते हैं और प्रेसिडेंसी बैंकों का क्या पूरा सिस्टम है, प्रेसिडेंसी बैंकों का एसबीआई के साथ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ क्या संबंध है, उस पर भी हम लोग यहां पर करेंगे discussion. Tanya ji good evening. State Bank of India SBI की हिस्ट्री डिस्कस करेंगे और भारत में बैंकों का नेशनलाइजेशन किस तरीके से और कैसे हुआ उसके बारे में भी करेंगे आप सभी के साथ डिस्कशन। तो आप सभी लोग एक्साइटेड हैं देन से यस, और आप मुझे यहां पर एक थम्स अप बनाकर दे सकते हैं कि yes we are excited sir, और इसको लाइव ज्वाइन कर सकते हैं तान्या, डेली बेसिस पर लाइव ज्वाइन कीजिए जिससे आप लाइव इंटरेक्शन भी कर पाएंगे हमारे साथ। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो वो भी आप यहां पर पूछ पाएंगे, ठीक है। चलिए तो एक बार थम्स अप जरूर कर दीजिएगा अगर आप सभी लोग एक्साइटेड हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं सेशन की, और सबसे पहले बात हम लोग यहां पर करेंगे the brief history of the banking system in India, कि आखिर किस तरीके से यह सबसे पहला एविडेंस हमें कहां पर देखने को मिलता है। सबसे पहला बैंकिंग सिस्टम का एविडेंस हिंदुस्तान में कब देखने को मिला? Durgesh Nandini ji welcome, good evening. तो सबसे पहला जो एविडेंस हमें यहां पर देखने को मिलता है, सबसे अर्लीएस्ट एविडेंस, तो आप यहां पर देखेंगे the earliest evidence of banking in India was found from the period of Vedic civilization. आपने इतिहास में पढ़ा होगा वैदिक सिविलाइजेशन के बारे में, यस और नो? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, सबसे पुराना वेद है ऋग्वेद, सबसे नया और सबसे बाद में जो बना वो है आपका अथर्ववेद। तो वैदिक सिविलाइजेशन के पीरियड में भी बैंकिंग सिस्टम एग्जिस्ट करता था। जी हां, दोज डेज, उन दिनों लोन डीड्स कॉल्ड दी ऋण पत्र, जैसे इस समय हमें पैसों की आवश्यकता पड़ती है तो हम बैंक में जाकर लोन लेते हैं, right. Ananya good evening dear, good evening. अगर इस समय हमें पैसों की आवश्यकता पड़ती है तो हम बैंक से जाकर लोन लेते हैं और लोन के एग्रीमेंट हमें मिल जाते हैं। उस समय भी लोगों को पैसों की आवश्यकता पड़ती थी और वो भी लोन लेते थे, और लोन लेने वाले डॉक्यूमेंट को ऋण पत्रा कहते थे या फिर इसे ऋण लेख्या भी कहा जाता था। ये दो नाम आपके यहां पर प्रचलित थे, इसे ऋण पत्रा या फिर ऋण लेख्य कहा जाता था, जो लोन लेने वाला डॉक्यूमेंट हुआ करता था। कितने लोगों को यह बात पता नहीं थी? ऋण पत्रा, ऋण लेख्या, वैदिक सिविलाइजेशन, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, उस समय भी लोगों को पैसों की आवश्यकता पड़ती थी।
सेठ साहूकार महाजन जो होते थे वो लोगों को उधार दिया करते थे। बात समझ में आ रही है? उसका सबूत, उसका एविडेंस ऋण लेख्या, ऋण पत्रा कहा जाता था। तो वैदिक सिविलाइजेशन में भी इस बात का प्रमाण मिलता है, वैदिक सभ्यता में भी आज की तरह का बैंकिंग सिस्टम जैसा ही सिस्टम एग्जिस्ट करता था, वहां पर भी ऐसा ही सिस्टम था। तो चलिए सर, ये तो बहुत अच्छी बात है। आगे बात करते हैं। आगे हम इसे टोटल तीन अलग-अलग फेजेस में डिवाइड करेंगे। indian banking system का डेवलपमेंट कैसे हुआ है आसानी से आप डाउनलोड कर पाओगे, इसका प्रोसेस भी आपको बता दिया जाएगा तान्या जी, ठीक है, डोंट टेक टेंशन। अभी पूरी कोशिश कीजिए कि जो भी मैं आपको समझा रहा हूं उसको समझिए सभी लोग। कोई भी डाउट है तो आप लोग फटाफट से मुझे कमेंट करके वो डाउट आप लोग यहां पर पूछ सकते हैं। इस लाइव क्लास का फायदा उठाइए। लाइव क्लास का फायदा यह है कि हम सर के साथ यहां पर लाइव इंटरेक्शन कर सकते हैं। अगर हमारे मन में पढ़ने के दौरान कोई भी डाउट आता है तो हम डायरेक्टली सर से डायरेक्टली पूछ सकते हैं और तुरंत हमें उसका आंसर मिलेगा। तो इसका फायदा उठाइए। जी हाँ, सबसे पहले हम बात करेंगे कि भारत में बैंकिंग सिस्टम का डेवलपमेंट कैसे हुआ। तो पहला फेज आपका रहेगा आजादी से पहले का फेज, यानी कि 1947 में देश आजाद हुआ तो उससे पहले हमारे देश में किस तरीके का बैंकिंग सिस्टम एग्जिस्ट करता था हम वो समझेंगे। देन आजादी से लेकर 1991 तक, 1991 तक हमारे देश में नई इकोनॉमिक पॉलिसी, नई आर्थिक नीति, उस समय प्रधानमंत्री थे मनमोहन, आ, उस समय देश के वित्त मंत्री थे मनमोहन सिंह जी। जब नई आर्थिक नीति लॉन्च की गई थी 1991 में, तो हम 1947 से लेकर 1991 तक के पीरियड को इसमें डिवाइड करेंगे। एंड देन थर्ड वन की 1991 से लेकर अब तक भारत के बैंकिंग सिस्टम का विकास किस प्रकार से हुआ है वो थर्ड फेज में रहेगा। तो हम पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री में यहां पर चैप्टर्स को डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बात कर लेते हैं और सबसे पहले बात हम यहां पर करेंगे प्री इंडिपेंडेंस फेज की, यानी कि आजादी से पहले के टाइम पीरियड की। ठीक है, क्लियर है मेरी बात? तो आपको यहां पर क्या करना है, प्री इंडिपेंडेंस फेज की अगर बात यहां पर मैं करूं कि आजादी से पहले क्या भारत में बैंकिंग सिस्टम एग्जिस्ट करता था। स्टूडेंट यहां पर पूछ रहे हैं सर बुक कौन सी पढ़ें। डोंट टेक टेंशन, जैसे ही मैं इसको एक्सप्लेन करूंगा उसके बाद मैं आपको यह भी बता दूंगा कि आपको कहां से पढ़ना है, कहां से प्रैक्टिस करनी है, कौन सी बुक आपको पढ़नी है, वो भी आपको Embibe एप्लीकेशन पर ही मिल जाएगी। जस्ट इसके डिस्कशन के बाद मैं उसके बारे में भी आपको बता दूंगा। Sir should I prepare notes for the current affairs and bankingawareness notes respectively? Yes Ananya, आपको दोनों के लिए, करंट अफेयर्स के लिए सेपरेट और बैंकिंगअवेयरनेस के लिए एक सेपरेट नोट आपको बनाना होगा, जिसमें एक तरफ एक नोट में आप बैंकिंगअवेयरनेस को नोट डाउन करेंगे और सेकंड नोट में आप करंट अफेयर्स को नोट डाउन करेंगे। ठीक है, ये जरूरी है क्योंकि करंट अफेयर्स डेली बेसिस पर अपडेट होती है, लेकिन एक बार बैंकिंग के कंसेप्ट्स आपके यहां पर क्लियर हो गए तो उसमें आपको डेली बेसिस पर अपडेशन नहीं करनी पड़ेगी अनन्या, राइट।
मैं आपको बुक्स भी बताऊंगा कि आपको इन टॉपिक से रिलेटेड प्रैक्टिस कहां पर करनी है। आपके मन में सवाल जरूर होगा कि सर बुक्स को कैसे क्या करना है, हमने टॉपिक पढ़ लिया फिर हमें उसकी प्रैक्टिस कैसे करनी है, तो वो बुक्स भी मैं आपको बताऊंगा कि कहां से आपको मिलेगा। इसके लिए आपको एक भी पैसा खर्च करने की आवश्यकता नहीं है। Embibe पर आप इसे कैसे फाइंड आउट करेंगे मैं वो भी बताऊंगा। पहले यहां पर ध्यान से सुनिएगा। दिस फेज की बात अगर हम करें, प्री इंडिपेंडेंस फेज, तो आपको यह लगता है कि शायद आजादी से पहले हिंदुस्तान में बैंकिंग सिस्टम था ही नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है। आजादी से पहले भी हिंदुस्तान में 600 से भी ज्यादा प्राइवेट बैंक काम करते थे। ठीक है, प्राइवेट बैंक काम करते थे। प्राइवेट बैंकों की बात करें तो आप लोग समझते हैं निजी बैंक। जब कोई व्यक्ति बिजनेस के पर्पज से अपना खुद का बैंक यहां पर शुरू करेगा, आगे की क्लासेस में हम लोग बहुत डीपली इनको समझेंगे टाइप्स ऑफ बैंक्स को, ठीक है, प्राइवेट बैंक्स वगैरह। तो हम प्राइवेट बैंक्स की बात करें तो आजादी से पहले भी प्राइवेट बैंक्स आपको यहां पर देखने को मिल जाते थे। डियर एनसीईआरटी की जरूरत आपको बैंकिंग की प्रिपरेशन में नहीं जरूरत पड़ेगी। जब आप बैंकिंग की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना तो वहां पर आपको एनसीईआरटी बुक्स की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, अभी मैं आपको एप्लीकेशन पर जो बुक्स दिखाऊंगा आप वहां से प्रिपरेशन कर पाओगे। ठीक है हर्षिता, ओके। तो प्राइवेट बैंक्स की बात अगर हम लोग यहां पर करें तो आजादी से पहले हिंदुस्तान में 600 से भी ज्यादा प्राइवेट बैंक्स थे। यानी कि जिस तरीके से किसी भी पर्टिकुलर प्रोडक्ट की हम दुकान ओपन करते हैं, लोग बैंक का बिजनेस या बैंक की दुकान ओपन करते थे, सेठ साहूकार जैसे लोग बैंकों के जैसे काम किया करते थे, लोगों का पैसा अपने पास सुरक्षित भी रखते थे और जरूरत पड़ने पर लोगों को सूद पर यानी कि ब्याज पर पैसा उधार भी देते थे। क्लियर है मेरी बात? जो मैं आपको क्लासेस पढ़ा रहा हूं ना, दिस इज सफिशिएंट, है ना। पहले आपको इतना कंप्लीट करना है, राइट। बैंकिंग एग्जामिनेशंस के लिए इतना सफिशिएंट होगा जो मैं लाइव क्लासेस में आपको बताऊंगा। बुक्स के माध्यम से आपको क्या करना है, प्रैक्टिस करनी है। चलिए मैं आपको उसके बारे में दिखा ही देता हूं। ये ये पॉइंट आपको यहां पर समझ में आ ही गया है कि भारत में 600 से भी ज्यादा बैंक्स थे जो कि आपके वर्किंग थे। ये पॉइंट तो क्लियर है, ठीक है। इसके बाद क्या हुआ सारी चीजें कि हाँ, आजादी से पहले भी हिंदुस्तान में बैंकिंग सिस्टम वर्किंग था और 600 से भी ज्यादा प्राइवेट बैंक आपके यहां पर काम करते थे। तो चलो पहले अगर आप लोगों को डाउट है कि सर बुक्स वगैरह कैसे क्या करना है तो वो भी मैं आपको यहां पर बता देता हूं। तो एक बार हम लोग फटाफट से वेबसाइट पर आपको लेके चलेंगे, है ना, और वेबसाइट पर आपको बता दूंगा कि कैसे क्या आपको करना है, ठीक है। तो चलिए वापस चलते हैं वेबसाइट पर। तो ये आ गई आपकी वेबसाइट या Embibe एप्लीकेशन, आप इसे ऐप पर भी देख सकते हैं, वेबसाइट के माध्यम से भी देख सकते हैं। मैं यहां पर आपको क्या करना है, सबसे पहले और सबसे जरूरी चीज समझिएगा, आपको सबसे पहले अपना गोल यहां पर सिलेक्ट करना है कि आप किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं, किस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो आप यहां पर प्रिपरेशन कर रहे हैं गवर्नमेंट एग्जामिनेशन की, गेटिंग अ गवर्नमेंट जॉब। आप एक सरकारी नौकरी चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे। गवर्नमेंट जॉब के अंतर्गत जितनी भी इंपॉर्टेंट वैकेंसीज आपकी यहाँ पर आती हैं वो सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल बैंकिंग, आप बैंकिंग के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप बैंकिंग पर यहाँ पर क्लिक करेंगे। बैंकिंग पर क्लिक करने के बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। देन उसके बाद आप बैंकिंग एग्जामिनेशन में किस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो अभी हमारे पास अगर मैं जनरल अवेयरनेस की बात करूं तो सबसे नजदीक जो एग्जाम है वो है IBPS RRB officer scale 1, जिसे आप, अ, IBPS RRB PO भी कहते हैं। तो इसके मेंस में आपको जनरल अवेयरनेस देखने को मिलेगी, तो आप इस एग्जाम को अभी सिलेक्ट करेंगे और नेक्स्ट करेंगे। देन इंग्लिश, आ, आप यहां पर लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे। बस आपको यहीं तक करना है। लैंग्वेज सिलेक्ट करने के बाद आपका गोल यहां पर सेट है। अब आपके गोल के अकॉर्डिंग ही चीजें आपको सजेस्ट की जाएंगी या बताई जाएंगी। जैसे कि आप यहां पर आएंगे तो आपको सबसे पहले ये पांच टैब आपको देखने को मिलेंगे, home, learn, practice, test and achieve. तो सबसे पहले आप लर्न टैब पर आएंगे और लर्न टैब पर आपको जो कुछ भी सीखना है वो आपको सब यहां पर मिलेगा, और वो भी subject wise, all subjects, quant, reasoning, English, GA, computer, सब आपको यहां पर मिल जाएगा। और लर्न करने वाले सेक्शन की अगर हम बात यहां पर करें तो यहां पर आपको आज की जो लाइव क्लासेस हैं वो देखने को मिल जाएंगी। यहां पर अभी मेरी क्लास लाइव चल रही है, तो आप यहां पर क्या कर सकते हैं, नेक्स्ट क्लास के लिए आपको रजिस्टर करना है। तो जिनको नहीं पता, वैसे आप सभी ने रजिस्टर किया ही होगा। सर बार बार सिलेक्ट करना पड़ेगा ऐप पे या एक ही बार? नहीं, गोल तो आपने एक बार सिलेक्ट कर दिया, क्लास के लिए आपको रजिस्टर हर क्लास के लिए करना होगा कि आप किन किन क्लासेस के लिए इंटरेस्टेड हैं। गोल आपको बार बार सिलेक्ट नहीं करना है। एक बार आपने गोल सिलेक्ट कर लिया, देन अगर आप लॉग आउट नहीं करते हैं एप्लीकेशन को, देन वो आपका गोल ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगा मंजू, ठीक है। लेकिन जैसे कि आप कार्तिक सर की क्लास चाहते हैं तो आप बस क्या करना है आपको कि आज की कार्तिक सर की क्लास मुझे देखनी है रीजनिंग के लिए, तो आपने बस क्या किया, रजिस्टर पर क्लिक किया। इसी तरह से आपको यहां पर भी रजिस्टर नाउ पर क्लिक कर देना है और आप इस तरीके से डेली बेसिस पर क्लास के लिए रजिस्टर कर लेंगे। रजिस्टर करने से बेसिकली होगा ये कि आपको उस क्लास की लिंक मैसेज के माध्यम से आपके पास पहुंच जाएगी, राइट। क्लास की जो लिंक होगी वो मैसेज के माध्यम से आपके पास पहुंच जाएगी, तो आप आसानी से समय पर अपनी क्लास को ज्वाइन कर पाएंगे। तो आपको क्लास डेली बेसिस पर रजिस्टर करनी है, फ्री ऑफ कॉस्ट, गोल बार बार सिलेक्ट नहीं करना है, राइट, ठीक है। लर्न वाले टैब पर आप आएंगे तो आपको यहां पर वीडियोस मिल जाएंगे अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड। आप इन टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस को देख सकते हैं, सीख सकते हैं। अब आप यहां पर कह रहे थे कि सर वो बुक्स वगैरह क्या कैसे है, तो अब यहां पर ध्यान से देखिएगा, यहां पर आपको बहुत सारी जो भारत में अगर हम बात करें अच्छे-अच्छे पब्लिकेशन और भारत की जानी मानी किताबें जो हैं वो आपको सब डिजिटल फॉर्मेट में मिल जाएंगी। टॉपिक वाइज आप देख सकते हैं, learn with solution, financial awareness with current affairs, ठीक है, तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, सारी किताबें आपको मिल जाएंगी। bankingawareness, आपने इस पर क्लिक किया फॉर द बैंकिंग एग्जामिनेशंस, तो आप यहां पर देख सकते हैं। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, जैसे कि मान लेते हैं आज आपने टॉपिक पढ़ा history of the banking in India, History of banking, its evolution, इसका डेवलपमेंट है ना, आज के टॉपिक में डिस्कस कर रहे हैं। तो आप इस बुक पर आएंगे, आप इस टॉपिक को आपने पढ़ लिया है, टॉपिक पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर आप देख सकते हैं एंशिएंट इंडिया में कैसे क्या था, मॉडर्न एरा में कैसा क्या है, RBI के बारे में हमें मॉडर्न एरा से संबंधित प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस वाले टैब पर हम क्लिक कर देंगे। सर अगर एक दिन रजिस्टर नहीं कर पाए तो बाद में देख नहीं पाएंगे क्या? नहीं देख पाएंगे डियर, वो आपको लर्न वाले टैब में देखने को मिल जाएगी, फिर वापस से वो आपकी प्रैक्टिस वाले टैब में चली जाएगी। लेकिन कोशिश कीजिए कि हर क्लास को डेली लाइव बेसिस पर आप ज्वाइन कीजिए, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर टिक करेंगे आपकी यहाँ पर प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी। तो बेसिकली यहाँ पर टॉपिक वाइज आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो जो सवाल था स्टूडेंट का कि सर बुक्स वगैरह कौन सी चाहिए, तो कोई भी बुक नहीं चाहिए। Embibe एप्लीकेशन पर आपकी जरूरत की सारी किताबें उपलब्ध हैं। आप इसी एप्लीकेशन पर टॉपिक वाइज पढ़ते जाइए, ठीक है, topic wise live classes join करते जाइए और उसके बाद यहाँ पर टॉपिक वाइज प्रैक्टिस करते जाइए। मेरी बात समझ में आ रही है सभी को? देन से यस कि हाँ सर बात समझ में आ रही है। एक बार यस लिखकर बताइए कि हाँ सर बात समझ में आ रही है। तो लर्न वाले टैब पर आप पर आकर आप सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर सीख सकते हैं, लाइव क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, देन आप यहाँ पर बुक से प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये सारे एक्सप्लेनर्स जो एक्सप्लेनर्स वीडियो हैं वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। देन इतना कुछ करने के बाद जब आप आपको लगे कि हाँ आपकी तैयारी बेहतर हो गई है, आप काफ़ी अच्छा आ, कर रहे हैं, काफ़ी सारे टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए हैं, कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए हैं, तब आप प्रैक्टिस वाले टैब पर आकर सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो आपको जितनी भी ट्रेंडिंग बुक्स वगैरह हैं सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। टॉपिक वाइज भी आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज कर सकते हैं। कंप्लीट बुक फॉर IBPS, ठीक है, RRB, ठीक है, common written exam officer scale 1, ये कंप्लीट किताब है आपकी, आप ये भी यहां पर कंप्लीट कर सकते हैं, राइट। लेकिन अगर आप चाहते हैं, अच्छा मैं आपको एक और अच्छी और शानदार चीज दिखाता हूं। फॉर एग्जाम्पल आप जनरल अवेयरनेस के लिए प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप जनरल अवेयरनेस पर आएंगे। जनरल अवेयरनेस के प्रैक्टिस सेक्शन पर आकर आप क्या कर सकते हैं, Embibe की बिग बुक, जो कि ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। IBPS RRB officer scale 1 mains के लिए Embibe की बिग बुक, जिसमें हजारों क्वेश्चंस हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए, हजारों क्वेश्चंस। अगर ये बुक, ये जो बिग बुक है ना, अगर ये डिजिटल फॉर्म में नहीं होती ना, फिजिकल फॉर्म में होती, पेपर फॉर्म में होती, तो ये कम से कम इतनी मोटी बुक होती। हजारों क्वेश्चन इसमें इनबिल्ट है। मेरी बात समझ में आ रही है? क्लियर है? वीडियो स्टक हो रही है, अच्छा नहीं नहीं, वो इशू के लिए कुछ समय के लिए है, कोई बात नहीं, वो ठीक हो जाएगा। तो यहां पर जैसे आप बिग बुक में आएंगे तो इकोनॉमी से संबंधित क्वेश्चन, जीके रिलेटेड, बैंकिंग अफेयर्स और करंट अफेयर्स। तो जैसे कि मुझे बैंकिंग अफेयर्स से संबंधित क्वेश्चन चाहिए, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस, हमें इसकी प्रैक्टिस यहां पर करनी है, तो हम इस पर टिक करेंगे। तो money market, capital market, RBI, Indian banking sector, हमें प्रैक्टिस करनी है इंडियन बैंकिंग सेक्टर की, तो हम इंडियन बैंकिंग सेक्टर पर क्लिक करेंगे और यहां पर आ गया इंडियन बैंकिंग सेक्टर, प्रैक्टिस पर टिक कर दीजिए।
प्रैक्टिस पर जैसे ही आप टिक करेंगे, क्वेश्चन आपके सामने। इस तरीके से आप टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं और Embibe की बिग बुक में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उनका आप लाभ जरूर उठाइए। क्लियर है मेरी बात सभी को? टेस्ट वाले टैब पे आकर आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। आप टॉपिक वाइज भी टेस्ट दे सकते हैं और फुल मॉक टेस्ट भी दे सकते हैं। जैसे कि यहां पर देखिए, IBPS RRB officer scale 1 mains mock test number 5, आप इस पर टिक करेंगे और आप यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। आप यहां पर ये टेस्ट स्टार्ट कर सकते हैं। टेस्ट स्टार्ट टेस्ट पर आप क्लिक करेंगे और सारी चीजें आपके सामने, ये रूल्स एंड रेगुलेशन है कि आपको टेस्ट के बारे में 200 क्वेश्चन 120 मिनट्स में आपको यहाँ पर कंप्लीट करने हैं। I have understand and read the instructions, then आप आगे बढ़ेंगे और टेस्ट आप यहाँ पर देना शुरू करेंगे। ठीक है, क्लियर है मेरी बात? ओके then जैसे कि हमने यहाँ पर टिक किया और देन हम लोग वहां पर क्या कर सकते हैं, टेस्ट स्टार्ट भी हम लोग यहाँ पर कर सकते हैं। लेकिन अभी आ, कुछ दिन आप पहले सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, उसके बाद आप यहाँ पर क्या करेंगे, टेस्ट देना आप लोग यहाँ पर शुरू करेंगे। राइट, क्लियर है मेरी बात? ओके, तो आपको क्या करना है, आपको अभी यहां पर क्या करना है कि आपको Embibe एप्लीकेशन पर जाना है। लर्न वाले टैब पर आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी, ये भी मैंने आपको बता दिया। प्रैक्टिस वाले टैब पर आप जाकर बुक्स वगैरह से प्रैक्टिस कर सकते हैं। क्लियर है? टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं और टेस्ट वाले टैब पर आकर आप क्या कर सकते हैं, टेस्ट वाले टैब पर आकर आप जो प्रैक्टिस वगैरह है वो अपनी मॉक टेस्ट वगैरह है वो आप कर सकते हैं। आपको अचीव जर्नी वाले टैब पर भी आना है। आपका सारा का सारा जो कच्चा चिट्ठा है वो ये बता देगा। आप यहां पर देख सकते हैं स्टार्ट अचीव जर्नी, इंट्रो आप देख सकते हैं, आपने कितने टेस्ट दिए हैं, आपने कितने वीडियोस यहां पर देखे हैं, ये सारा एनालिसिस आपको यहां पर करके दे देगा। आपको खुद ये करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, ये सारा का सारा एनालिसिस जो आपका एमबी है वो आपको करके दे देगा। तो Embibe अचीव जर्नी में ये होगा कि आपने कितना समय लर्न पर दिया, कितना समय आपने प्रैक्टिस पर दिया, कितना समय आपने टेस्ट पर दिया, इन सब की जो जानकारी है, इंफॉर्मेशन है, वो आपको अचीव जर्नी में मिल जाएगी। कितना आपने वहां पर सीखा, कितना समय बिताया, जिससे आपका क्या होगा, आपको पता चलेगा कि आप कहां पर वीक पड़ रहे हैं, कहां पर इंप्रूवमेंट की जरूरत है। कंप्लीट एनालिसिस ये आपको अचीव जर्नी में देखने को मिल जाएगा। तो इसके हिसाब से आप अपनी वीकनेसेस को समझ सकते हैं कि कहां पर किस टॉपिक में मैं वीक हूं। ठीक है, और कई बार क्या होता है कि कुछ स्टूडेंट्स की मान लेते हैं इंग्लिश सब्जेक्ट अच्छा नहीं है, किसी का रीजनिंग सब्जेक्ट अच्छा नहीं है, किसी का जीए सब्जेक्ट अच्छा नहीं है, तो आपकी वीकनेसेस को आइडेंटिफाई करता है, कहां पर इंप्रूवमेंट की जरूरत है वो आइडेंटिफाई करता है, कितने परसेंट कहां पर आपने कितना अचीव किया, लर्न वाले सेक्शन में भी कितना बाकी है, ये सब कुछ आपको बताएगा आपकी कंप्लीट एनालिसिस। और अगर ये सही तरीके से आपने इसको यूटिलाइज कर लिया अचीव जर्नी को, तो आप यहां पर सफल जरूर होंगे।
तो चलिए हम लोग टॉपिक पर वापस आते हैं। जितने भी फीचर्स मैंने आप सभी को बताए, आपको समझ में आए, देन से यस। और दिन का थोड़ा सा आधा घंटा निकालिए और Embibe ऐप को थोड़ा सा एक्सप्लोर कीजिए। ये सारे के सारे फीचर्स आपके लिए हैं, आपकी प्रिपरेशन के हिसाब से इन्हें एआई मॉडल के हिसाब से बनाया गया है, तो इसका लाभ उठाइए। सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो आज सभी लोग आधा घंटा जरूर देंगे Embibe के फीचर्स को और इसके जो भी अलग-अलग फीचर्स हैं, टेस्ट हैं, लर्न पे क्या-क्या है, एक बार इसको एक्सप्लोर कीजिए। इससे आप ही को फायदा है, फ्री ऑफ कॉस्ट आप इसका लाभ उठा सकते हैं। Okay everyone, then say yes कि यस सर बिल्कुल। चलिए वापस आते हैं क्लास में और हम लोग यहाँ पर हिस्ट्री डिस्कस कर रहे थे indian banking system की, तो उस हिस्ट्री को हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, अब यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो चलिए आगे डिस्कशन शुरू करते हैं। चलिए, तो हमने ये देखा, अभी तक हमने ये देखा कि भारत में प्री इंडिपेंडेंस फेज की बात करें, आजादी से पहले भी हिंदुस्तान में बहुत सारे बैंक्स काम कर रहे थे और ये सभी अधिकतर प्राइवेट बैंक्स थे, यानी कि निजी बैंक, क्योंकि उस समय सरकार वाला कोई सिस्टम था नहीं। हाँ, ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा सपोर्टेड कुछ बैंक्स थे, लेकिन हम बात करें कि पूरी तरह से सरकार या कोई लोकतांत्रिक सरकार या सरकार के अंतर्गत सरकारी बैंक, तो उस समय ऐसा कुछ खास था नहीं। सब प्राइवेट बैंक्स थे, 600 के आसपास प्राइवेट बैंक उस समय काम कर रहे थे। आगे बात करते हैं। चलिए आगे डिस्कशन करने से पहले आप लोगों को एक क्वेश्चन का आंसर देना है, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको कितना मालूम है और आपको इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री के बारे में कितना पता है। क्वेश्चन नंबर वन, आंसर दीजिएगा फटाफट से। In which year was the first bank of India, Bank of Hindustan establish? Simple सा क्वेश्चन है कि अगर भारत के इतिहास की बात करें और भारत में banking system के इतिहास की बात करें तो भारत का सबसे पहला बैंक, बैंक ऑफ हिंदुस्तान किस ईयर में आपका यहां पर स्टैब्लिश हुआ था? पांच ऑप्शन आपके सामने है। आपके सामने क्वेश्चन वाला एक टैब आपको नजर आ रहा होगा, तो सभी लोग क्वेश्चन वाले टैब पर क्लिक करके अपने आंसर्स वहां पर दे दीजिएगा। आंसर आपको क्या करना है, वहीं पर क्लिक करना है, ठीक है, क्लियर है। चलो इसका आंसर क्या होना चाहिए सर? इसका आंसर होना चाहिए 1770, यानी कि 1770 में सर पहली बार बैंक ऑफ हिंदुस्तान, हिंदुस्तान का सबसे पहला बैंक वो आपका स्टैब्लिश हुआ था 1770 में। जी हाँ, तो यहां से एक तरीके से हम कह सकते हैं कि हिंदुस्तान में banking system जो मॉडर्न तरीका है, आधुनिक तरीका है, वो आपका यहां पर शुरू हुआ, राइट। तो the banking system commenced in India with the foundation of the Bank of Hindustan in Calcutta. तो हिंदुस्तान की अगर बात हम लोग यहां पर करें तो हिंदुस्तान में आधुनिक banking system Bank of Hindustan की स्थापना के साथ आया। बैंक ऑफ हिंदुस्तान कहां पर स्टैब्लिश हुआ था? बैंक ऑफ हिंदुस्तान स्टैब्लिश हुआ था कलकत्ता में, राइट। और कलकत्ता में 1770 में यह स्टैब्लिश हुआ। एक बार एग्जाम में क्वेश्चन यह भी आया था कि बैंक ऑफ हिंदुस्तान कब असफल हो गया था, कब बंद हो गया था, तो इसने अपना कामकाज कब बंद किया? 1832 में, 1832 में बैंक ऑफ हिंदुस्तान असफल हो गया, इसका बैंकिंग कारोबार ठप्प हो गया। बना कब? 1770 में, कहां? कलकत्ता सिटी में। क्लियर है मेरी बात? तो हिंदुस्तान का सबसे पहला बैंक, बैंक ऑफ हिंदुस्तान, कलकत्ता शहर 1832 में जाकर असफल हो जाता है, बैंक फेल हो जाता है, राइट, याद रखिएगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं। बैंक ऑफ हिंदुस्तान के असफल होने के बाद, ऐसा नहीं है कि केवल वही बैंक आया था और कोई बैंक ही नहीं था या आगे कोई बैंक एस्टेब्लिश नहीं हुआ। आगे चल के बहुत सारे बैंक आपके एस्टेब्लिश हुए लेकिन सक्सेसफुल नहीं रहे, सफल नहीं हो पाए। जैसे जनरल बैंक ऑफ इंडिया नाम का बैंक भी एस्टेब्लिश हुआ था 1786 में, लेकिन 1791 में यह बैंक भी आपका जाकर फेल हो गया। इसके बाद भारत का पहला इंटायरली ज्वाइंट स्टॉक बैंक, इसका नाम था अवध कॉमर्शियल बैंक या औध कॉमर्शियल बैंक हिंदी में। अवध, आपने ये नाम सुना है अवध, सामे अवध, बनारस की सुबह और अवध की शाम हिंदुस्तान में बड़ी प्रसिद्ध है। अवध यानी कि आज का लखनऊ, लखनऊ के आसपास का इलाका जो आपका था, entirely first entirely Indian joint stock bank, वो Allahabad bank first joint stock bank था, लेकिन entirely Indian joint stock bank it means कि ये जो बैंक आपका यहां पर 1881 में स्टैब्लिश हुआ था। देखिए ज्वाइंट स्टॉक बैंक का मतलब ये होता है कि जिस बैंक की जो कैपिटल होती है ना वो आपकी डिवाइडेड होती है, ज्वाइंट स्टॉक यानी कि इस बैंक के मल्टीपल शेयर होल्डर्स थे, यानी कि ये बैंक किसी एक व्यक्ति का नहीं था, इस बैंक के मल्टीपल शेयर होल्डर्स थे और सभी के सभी शेयर होल्डर्स भारतीय थे, इंडियन थे। वो पहला completely Indian joint stock bank था अवध कॉमर्शियल बैंक, जिसे एस्टेब्लिश किया गया था 1881 में, 1881 में फैजाबाद उत्तर प्रदेश। आज फैजाबाद जिले को अयोध्या के नाम से जाना जाता है, इसे रीनेम कर दिया गया है, राइट। तो ये बैंक उस समय एस्टेब्लिश हुआ, लेकिन आगे चल के ये बैंक भी आपका बंद हो जाता है। बैंक ऑफ हिंदुस्तान के बाद भी हिंदुस्तान में बहुत सारे बैंक एस्टेब्लिश हुए, लेकिन बहुत सारे बैंक फेल भी हुए, असफल हुए। तो ये छोटी सी कहानी है कि हाँ भाई बैंक ऑफ हिंदुस्तान आया, फिर कैसे क्या हुआ, कौन-कौन से बैंक आए, कैसे क्या असफल हुए, ठीक है। चलो आगे का डिस्कशन शुरू करने से पहले एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने। ओके, वेरी गुड, बहुत सारे लोगों ने गलत जवाब भी दिया है, चार लोगों ने गलत जवाब भी दिया है, तीन लोगों ने सही जवाब भी यहां पर दिए हैं। Very good, very nice everyone. चलिए इसका सही जवाब क्या होगा? प्रेसिडेंसी बैंकों को हम प्रांतीय बैंक कहते थे, राइट। इसका करेक्ट आंसर यहां पर जो बनेगा, अच्छा एक बात बताओ, ये फीचर कैसा लगा आप सभी को? अगर फीचर अच्छा लगा हो तो एक बार थम्स अप जरूर देना कि सर ये बढ़िया है, हमारे थम्स को यहां पर ज्यादा मेहनत नहीं करनी होती, हम फटाक से टिक कर देते हैं और हमारा आंसर सही हो जाता है या गलत हो जाता है, जो भी है एक्स वाई जेड। तो ये फीचर आप सभी को कैसा लगा ये मुझे फटाफट से लिखकर जरूर बताओ। सही जवाब कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे, तीनों की तीनों प्रेसिडेंसीज आपकी यहां पर थी, प्रांत प्रेसिडेंसी, अभी मैं इसके बारे में डिस्कशन करूंगा, ठीक है। कलकत्ता जो कि बना bank of Bengal, thumbs up यहां पर आ रहे हैं जोर शोरों से कि सर शानदार, बढ़िया लगा, अच्छा लगा, वेरी गुड। तो कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे इसका सही जवाब होगा। क्यों, ये मैं आपको आगे अभी एक्सप्लेन करूंगा। तान्या सिंह कि सर ऑसम सेशन है, ऑसम फीचर है, और ये फीचर अभी सोचिए कि अभी हम लोग कॉन्सेप्चुअल क्लासेस डिस्कस कर रहे हैं, आगे एमसीक्यूज की क्लासेस होंगी जहां पर हम लोग प्योरली एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे आप सभी के साथ, तो वहां पर आपको कितना मजा आएगा और तुरंत आपकी रिपोर्ट भी सामने आ जाएगी जैसे ही सेशन कंप्लीट होगा। फॉर एग्जांपल हमने 25 एमसीक्यूज डिस्कस किए तो उसमें से वो तुरंत बता देगा आपने कितने क्वेश्चंस करेक्ट किए हैं, किस क्वेश्चन पे कितना समय आपने लगाया, सब कुछ आपको पता चल जाएगा। चलिए डिस्कशन आगे बढ़ाते हैं।
प्रेसिडेंसी बैंकों का डिस्कशन शुरू करते हैं। हिंदुस्तान में जब अंग्रेजों ने कब्जा किया या हिंदुस्तान में जब वो ट्रेड करने के लिए आए तो धीरे धीरे उन्होंने क्या किया, अपनी ट्रेडिंग पोस्ट, ठीक है, व्यापार के लिए, ट्रेड के लिए उन्होंने बड़े बड़े किले बना लिए जहां पर वो सामान स्टोर करके रख सके, ट्रेडिंग पोस्ट, ठीक है। उन किलों को सुरक्षित रखने के लिए वो ब्रिटेन से सैनिक भी लेकर आ गए। तो धीरे धीरे उन्होंने हिंदुस्तान पर कब्जा करना शुरू किया, राइट। तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की बात करें तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने सबसे पहले फैक्ट्रीज के नाम पर और ट्रेडिंग पोस्ट के नाम पर हिंदुस्तान में अपने किले बनाने शुरू किए। इसके लिए उन्होंने उस समय जो मुगल शासक आपके यहां पर हुआ करते थे उनसे अप्रूवल ले ली और धीरे धीरे इन ट्रेडिंग पोस्ट को, फैक्ट्रीज को धीरे धीरे किलों में तब्दील कर दिया। यहां से हिंदुस्तान से कच्चा माल यूरोप जाता था और यूरोप से जब जहाज खाली वापस हिंदुस्तान आते थे तो वहां से बहुत सारे सैनिक हिंदुस्तान आते थे। तो धीरे धीरे इन्होंने अपनी खुद की एक सेना खड़ी कर ली, ठीक है। धीरे धीरे हिंदुस्तान पर कब्जा किया। आपको पता होगा बैटल ऑफ बक्सर, बक्सर की लड़ाई, बैटल ऑफ चौसा, चौसा का युद्ध बंगाल, जहां पर बंगाल पर अंग्रेजों ने सबसे पहले शासन शुरू किया था, क्योंकि सबसे पहले ऑफिशियली आक्रमण करके, लड़ाई करके अंग्रेजों ने बंगाल को जीता था। बैटल ऑफ चौसा और बैटल ऑफ बक्सर सुना है सभी ने। सत्रह सौ सत्तावन बैटल ऑफ बक्सर, आ, नहीं, सत्रह सौ सत्तावन बैटल ऑफ चौसा, देन सत्रह सौ चौसठ, seventeen sixty four battle of Buxar, जहां पर उन्होंने बंगाल के नवाब को हराया, बंगाल के शासक को हराया और बंगाल के नए नवाब बन बैठे अंग्रेज। कठपुतली शासन था, आपने सुना भी होगा। तो अभी आपको उतना ज्यादा हिस्ट्री में नहीं जाना है, आपको बस इतना समझना है कि हिंदुस्तान की जब जब बात आपकी यहां पर की जाती है तो वर्तमान समय में अगर आप हिंदुस्तान को देखेंगे तो हिंदुस्तान आपका किसमें बटा हुआ है, राज्यों में बटा हुआ है, राइट। हिंदुस्तान किसमें बटा हुआ है, हिंदुस्तान आपका राज्यों में बटा हुआ है, स्टेट्स में डिवाइडेड है। लेकिन उस समय इतिहास में आपको ध्यान रखना होगा कि हिंदुस्तान राज्यों में डिवाइडेड नहीं था। बंगाल के हिस्से की बात करें तो यह पूरा हिस्सा, ये वाला, इसमें बंगाल के साथ साथ बांग्लादेश भी आ जाएगा। आज का जो बांग्लादेश है वो भी इसका हिस्सा है। तो सबसे पहले अंग्रेजों ने बंगाल पर शासन शुरू किया। ये बंगाल आपका प्रांत है, प्रांत का मतलब राज्य, ऐसे समझिए, ठीक है। फिर उन्होंने मद्रास प्रेसिडेंसी या मद्रास पर कब्जा किया। कब्जा करने का मतलब है कि धीरे धीरे मद्रास के प्रांत को अपने अंडर में ले लिया। फिर आपके बॉम्बे प्रांत की बात करें तो बॉम्बे के प्रांत को भी उन्होंने अपने कब्जे में लिया। तो ये वो शुरुआती तीन प्रांत हैं, प्रेसिडेंसी हैं, जिन्होंने या जिन पर सबसे पहले अंग्रेजों ने शासन आपका शुरू किया। तो सबसे पहले जो तीन प्रांतीय बैंक बने इन्हीं के नाम पर बने। अब आपको समझने में आसानी होगी, मैं आपको समझाता हूं। अंग्रेज हिंदुस्तान आते हैं, फैक्ट्री लगाते हैं, ट्रेडिंग पोस्ट बनाते हैं और इसी प्रोसेस के दौरान उन्होंने तीन प्रेसिडेंसी बैंक भी आपके यहां पर एस्टेब्लिश किए। तीनों के तीनों बैंकों के नाम प्रांतों के नाम पर ही आपके यहां पर रखे गए। सबसे पहले आता है आपका बैंक ऑफ बंगाल। लेकिन बैंक ऑफ बंगाल का शुरुआती नाम बैंक ऑफ बंगाल नहीं था, इसका शुरुआती नाम था बैंक ऑफ कलकत्ता।
Bank of Calcutta. Bank of Calcutta कब स्टैब्लिश हुआ? बैंक ऑफ कलकत्ता स्टैब्लिश हुआ 1806 में ही। कब स्टैब्लिश हुआ? 1806 में बैंक ऑफ कलकत्ता स्टैब्लिश हुआ। लेकिन आगे चल के अंग्रेजों को मजा नहीं आया, तो इन्होंने क्या किया, बैंक ऑफ कलकत्ता का नाम बदलकर कर दिया बैंक ऑफ बंगाल। कलकत्ता एक शहर है, आज इसे कोलकाता के नाम से जानते हैं, राइट। लेकिन जब आगे चल के अंग्रेजों ने कलकत्ता को पूरे राज्य स्तरीय बैंक बनाने में कोशिश करी तो इन्होंने इसका नाम फिर कलकत्ता से हटाकर बंगाल रखा। बंगाल पूरे प्रांत को रिप्रेजेंट करता है, राइट रिपर्णा, यस और नो? तो इसीलिए इस बैंक का नाम आगे चल के बदला गया। कब बदला गया सर? ये बैंक ऑफ बंगाल कब हुआ? ये बैंक ऑफ बंगाल हुआ 1809 में, 1809 में, 3 साल बाद ये बना बैंक ऑफ बंगाल। 1840 आते आते बॉम्बे प्रांत में भी बॉम्बे के नाम का बैंक ऑफ बॉम्बे स्टैब्लिश हुआ और मद्रास में 1843 में बैंक ऑफ मद्रास स्टैब्लिश हुआ। आगे चल के अंग्रेजों को फिर मजा नहीं आया। Bank of Bengal, Bank of Bombay and Bank of Madras, तीनों के नाम प्रांतों के नाम पर है। कभी भी इतिहास में क्वेश्चन, मतलब कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कि प्रांतीय बैंक कौन-कौन से थे, तो तीन ही प्रांतीय बैंक थे, इनके नाम प्रांतों के नाम पर पड़े थे, दैट्स वाई हम इन्हें प्रांतीय बैंक कहते थे। आगे चल के अंग्रेजों ने तीनों बैंकों को आपस में ही मर्ज कर दिया गया। 1921 में तीनों बैंक आपस में मर्ज हो गए। फॉर एग्जाम्पल, अगर 10 ब्रांचेस थी बैंक ऑफ बंगाल की, 10 ब्रांचेस थी बैंक ऑफ बॉम्बे की और 10 ब्रांचेस थी बैंक ऑफ मद्रास की, तीनों बैंकों को आपस में मर्ज कर दिया 1921 में और एक ही नाम दे दिया गया, imperial, imperial bank of India, imperial bank of India. तो अब आप ऐसे समझिए कि इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की हिंदुस्तान के अंदर टोटल 30 ब्रांचेस हो गई, राइट। टोटल कितनी ब्रांचेस हो गई? 30 ब्रांचेस हो गई। 10 ब्रांच बॉम्बे वाली, 10 ब्रांच बंगाल वाली, 10 ब्रांच मद्रास वाली, तीनों को मर्ज करके बनाया गया इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया। कब बनाया गया? 1921 में बनाया गया। टोटल ब्रांचेस हो जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको यहां पर समझाया कि अगर सभी बैंकों की 10-10 ब्रांचेस थी तो अब ये मर्ज होकर टोटल 30 ब्रांचेस हो जाएंगी इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की। तो ये तो रहा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का इतिहास। इससे आपको यह भी समझने में हेल्प मिलेगी कि आखिर एसबीआई जब एस्टेब्लिश हुआ तो एसबीआई शुरुआत से ही इतना बड़ा बैंक क्यों था, क्यों, वाई, बिकॉज। लेकिन आगे डिस्कशन करने से पहले आपको यहां पर बताना है सिंपल सा क्वेश्चन, अभी अभी जो हमने डिस्कशन किया है उसका आंसर मुझे फटाफट से यहां पर दीजिएगा कि सही जवाब इस क्वेश्चन का क्या बनेगा। At which place did the East India Company establish its first presidency bank? फटाफट से आंसर दीजिएगा, ठीक है, ओके। देन करेक्ट आंसर हमने देखा कि सबसे पहले 1806, 1806, बैंक बनता है बैंक ऑफ कलकत्ता, जो कि सबसे पहला था। कलकत्ता ऑप्शन में है नहीं, लेकिन कलकत्ता के बाद बैंक ऑफ बंगाल बना 1809 में, ठीक है, बॉम्बे बना 1840 में और मद्रास बना 1843 में। हाँ, मुझे पता चल जाता है कितने लोगों ने आंसर दिए हैं। जितने लोगों ने सही आंसर दिए, छह लोगों ने सही आंसर दिए हैं, चार लोगों ने गलत आंसर दिए हैं। टोटल कितने लोग थे उसमें से कितनों ने आंसर नहीं दिए हैं, मुझे यहां पर साफ साफ दिखता है। करेक्ट आंसर बंगाल। चलिए बहुत ही बढ़िया बात, आगे बात कर लेते हैं। तो सर आपने यहां पर कहा कि 1921 में जो बैंक आपका यहां पर था उसका नाम था imperial bank of India. Imperial का मतलब होता है शाही। अभी आपने देखा कि ब्रिटेन के राजा का कोरोनेशन हुआ। नसरीन जी वेलकम, है ना, ठीक है। शाही राजघराना, अब ब्रिटेन जो था वो शाही राजघराने के द्वारा ही तो कंट्रोल होता था, राइट। तो इंपीरियल शब्द वहीं से आया था, शाही राजघराने से। तो इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया यहां पर हो जाएगा। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को ही रीनेम कर दिया गया और नाम रखा गया SBI, state bank of India. तो किया कुछ नहीं गया था, इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया में से इंपीरियल शब्द हटा दिया गया और उसकी जगह केवल एक शब्द जोड़ दिया गया स्टेट, यानी कि S T A T E, state यानी कि राज्य, और bank of India bank of India ही रहा। इस तरीके से रीनेम करके नेशनलाइज किया गया एसबीआई को। कब? 1955 में, 1955 में। एसबीआई का हेडक्वार्टर कहां है? मुंबई शहर में है। और एसबीआई के चेयरपर्सन कौन है? दिनेश कुमार खारा वर्तमान में एसबीआई के चेयरपर्सन बनते हैं। यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं तो एक बार यस लिखकर मुझे बताएगा कि यस सर यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। अब समझ में आया सर कि जब एसबीआई 1955 में स्टैब्लिश हुआ, अच्छा तारीख आपकी थी फर्स्ट जुलाई, तो फर्स्ट जुलाई 1955, हर साल फर्स्ट जुलाई को एसबीआई फाउंडेशन डे मनाया जाता है, राइट। तो शुरुआत से ही एसबीआई भारत का एक काफी बड़ा बैंक था, क्योंकि हमने देखा कि प्रेसिडेंसी बैंकों से लेकर एसबीआई का इतिहास, तो शुरुआत से ही एसबीआई एक बहुत बड़ा बैंक था क्योंकि इसका इतिहास काफी आ, पहले से चल रहा था। तो अभी बहुत ही सिंपल सा हमने डिस्कशन किया है, सिंपल सा क्वेश्चन आपके सामने है कि एसबीआई का नेशनलाइजेशन कब हुआ। फटाफट से टिक कीजिएगा, अभी भी पांच लोगों ने आंसर नहीं किया है, फटाफट से आंसर करो भाई। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा? 1955। सर आपने अभी बताया फर्स्ट जुलाई 1955 एसबीआई मतलब इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को रीनेम किया गया और इसका नाम रखा गया SBI. Very good everyone. Next question, नहीं नेक्स्ट क्वेश्चन नहीं है, आगे अब एसबीआई की हिस्ट्री को थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए, तो यहां तक का डिस्कशन अगर सभी को क्लियर है देन से यस एवरीवन की यस सर यहां तक का डिस्कशन क्लियर है। और एसबीआई का जो स्थापना हुई, एसबीआई का जो फाउंडेशन आपका यहां पर हुआ है, वहां तक का डिस्कशन तो हमें क्लियर है।
एसबीआई के आठ सहयोगी बैंक भी थे, eight subsidiaries bank of State Bank of India, इनको नेशनलाइज किया गया State Bank of India subsidiary banks act 1959 के तहत। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो आपने कभी ना कभी एसोसिएट्स बैंक ऑफ एसबीआई जरूर सुने होंगे, राइट। तो 1959 में एसबीआई के आठ सहयोगी बैंकों को नेशनलाइज किया गया, तो आठ के आठ सहयोगी बैंक आपके सामने है। सर आपने कहा आठ है, नहीं मंजू, वो कैप वाली ट्रिक यहां काम नहीं आएगी, वो कैप वाली ट्रिक आएगी जब हम लोग बैंकों का नेशनलाइजेशन डिस्कस करेंगे, यहां काम नहीं आएगी मंजू, ठीक है। तो सर आप कह रहे हैं आठ, यहां पर टोटल संख्या तो है नौ, तो नौवां बैंक कौन है वो भी बताऊंगा, ठीक है। आठ सहयोगी बैंक जो एसबीआई के थे वो है State Bank of Saurashtra, State Bank of Indore, State Bank of Bikaner, State Bank of Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank of Mysore, State Bank of Patiala और स्टेट बैंक ऑफ ट्रावनकोर। ये एसबीआई का इतिहास है, this is the history of SBI, right. ये सभी एसबीआई के क्या है, सहयोगी बैंक आपके हुआ करते थे। क्या आपने इनमें से किसी भी बैंक का नाम अभी सुन रखा है, या इनमें से किसी भी बैंक में आपका वर्तमान समय में करंट सिचुएशन में किसी का अकाउंट है? करंट टाइम में किसी का भी नहीं होगा, क्योंकि ये बैंक ही नहीं है, और अगर था तो अब वो एसबीआई में तब्दील हो चुका होगा, समझिएगा। सबसे पहले बात करते हैं इन दो बैंकों की। स्टेट बैंक ऑफ बीकानेर ये राजस्थान में है, हाँ सर सही है। स्टेट बैंक ऑफ जयपुर ये भी राजस्थान में है, हाँ सही है। आगे चल के एसबीआई ने सोचा इन दोनों बैंकों को आपस में मर्ज कर दो तो राजस्थान वाला जो हिस्सा है वो आपका कवर हो जाएगा। तो 1963 में, उन्नीस में इन दोनों बैंकों को आपस में मर्ज कर दिया गया और मर्ज करके एक बैंक में कन्वर्ट कर दिया गया, State Bank of Bikaner and Jaipur, that is called SBBJ, State Bank of Bikaner and Jaipur. तो ये दोनों बैंक आपस में मर्ज होकर एक सिंगल बैंक में कन्वर्ट हो गए, ठीक है sir. State bank of Saurashtra 2008 में एसबीआई में स्टेट बैंक ऑफ सौराष्ट्र आपका मर्ज हो जाता है, ये बैंक भी नहीं रहा, इस बैंक के कस्टमर, ब्रांच, असेट सब किसकी हो गई, एसबीआई, ठीक है। 2010 स्टेट बैंक ऑफ इंदौर भी शामिल हो गया किसमें, एसबीआई में। ये ईयर याद रखने हैं भाई, एसबीआई का एग्जाम भी तो देना होगा, एसबीआई के इंटरव्यू को भी तो फेस करना होगा, राइट और रॉन्ग? हाँ सर करना तो है, तो ये सब याद करना पड़ेगा। तो ये सभी बैंक आपस में मर्ज हो जाते हैं, ये आपस में मर्ज होकर एक बैंक में कन्वर्ट हो गए, ये एसबीआई में मर्ज हो गए, तो एक बैंक बचा ये, फिर हैदराबाद दो, मैसूर तीन, पटियाला चार, ट्रावनकोर पांच, तो टोटल पांच एसोसिएट्स बैंक रहे एसबीआई के।
आगे चल के इन 2017, 2017 में इन पांचों के पांचों बैंक को, फाइव रिमेनिंग बैंक्स को first of April financial year की जो शुरुआत होती है, ये सभी के सभी पांच बैंक एसबीआई में मर्ज हो जाते हैं। तो करंट टाइम पर कोई भी एसबीआई का एसोसिएट्स बैंक या फिर सब्सिडरी बैंक नहीं है। Clear? Then say yes everyone and give me a thumbs up कि हाँ सर क्लियर है। ये सभी बैंक किसमें मर्ज हो गए? अंततः एसबीआई में मर्ज हो गए। इससे एसबीआई का साइज और बढ़ गया, एसबीआई का कस्टमर बेस और बढ़ गया, एसबीआई की असेट्स बेस और बन गया, लोन डिपार्टमेंट जो होता है लोन साइज और बढ़ गया, उनके जो लोन वाले कस्टमर्स थे वो और बढ़ गए, एटीएम नेटवर्क और बढ़ गया। सही है ना? करेक्ट है ना सर? भारतीय महिला बैंक रह गया। भारतीय महिला बैंक का कोई संबंध नहीं था एसबीआई से, यह खामखा यहां पर आकर ऐड हो गया। एस भारतीय महिला बैंक को इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी की जब सरकार थी, जिसे हम कहते थे यूपीए की सरकार, कांग्रेस पार्टी और उनकी सहयोगी पार्टियों की सरकार, यूपीए की सरकार, 2014 में 2014 के बजट में भारतीय महिला बैंक को इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका हेडक्वार्टर था आपका न्यू दिल्ली में, भारत की कैपिटल न्यू दिल्ली में। इस बैंक को विमेन एम्पावरमेंट यानी कि महिला सशक्तिकरण के लिए शुरू किया गया था। बोला यह गया था कि भारतीय महिला बैंक से उन महिलाओं को काफी सपोर्ट मिलेगा जो बिजनेस शुरू करना चाहती हैं, व्यापार खड़ा करना चाहती हैं। बाजार में जो भी लोन उनको मिल रहा है वहां पर, यहां पर लोन वन परसेंट कम पर आपका मिलेगा। तो बेसिकली यहां पर विमेन एम्पावरमेंट को ध्यान में रखते हुए योजनाएं और सारी फैसिलिटीज दी जा रही थी। आगे चल के 2017 में, 2014 में एस्टेब्लिश हुआ एंड 2017 में बीजेपी गवर्नमेंट ने या एनडीए गवर्नमेंट ने क्या किया, इसे एसबीआई के साथ ही मर्ज कर दिया। तो इसका अस्तित्व कुछ ही सालों का रहा, 2014 से लेकर 17 तक, और फाइनली ये बैंक भी एसबीआई के साथ मर्ज हो जाता है। मेरी बात समझ में आई? तो इस तरीके से एसबीआई का साइज और बढ़ जाता है, एसबीआई का बिजनेस और ग्रो करता है, एसबीआई का कस्टमर बेस और बढ़ जाता है। इस तरीके से एसबीआई का इतिहास यहां तक रहता है। चलिए 1969, ध्यान दीजिएगा मेरी बात का, 1969 भारतीय banking system का फर्स्ट नेशनलाइजेशन आपका यहां पर होता है। फर्स्ट नेशनलाइजेशन ऑफ भारतीय banking system, जो फर्स्ट नेशनलाइजेशन आपका यहां पर होता है भारतीय banking system का, वे होता है आपका 1969 में। ठीक है, कब होता है? 1969 में होता है। अच्छा, अगर मैं आपसे एग्जैक्ट ईयर यहां पर पूछता हूं कि एग्जैक्ट वो ईयर तो है 1969 और डेट आपकी यहां पर क्या बनती है कि किस तारीख को भारतीय banking system का पहला नेशनलाइजेशन हुआ था, तो डेट आपकी यहां पर बनेगी 19 जुलाई। 19 जुलाई।
19 जुलाई, ये भी याद रखिएगा, ठीक है, 19 जुलाई, 19 जुलाई 1969 भारत सरकार ने एक प्रपोजल यहाँ पर रखा। उस प्रपोजल के तहत बहुत सारे प्राइवेट सेक्टर बैंकों को गवर्नमेंट बैंक में तब्दील करना था। आपके मन में यह सवाल आ सकता है कि सर नेशनलाइजेशन का मतलब क्या है, what is the meaning of the nationalisation. Nationalisation का मतलब है राष्ट्रीयकरण, यानी कि प्राइवेट बैंक्स को, निजी बैंकों को, प्राइवेट बैंक्स को सरकारी बैंकों में तब्दील कर देना। सरकारी यानी कि पीएसयू यानी कि पब्लिक सेक्टर बैंकों में कन्वर्ट करने की प्रोसेस को ही नेशनलाइजेशन कहा गया। क्लियर है? देन से यस एवरीवन कि हाँ सर क्लियर है। प्राइवेट बैंकों को सरकारी बैंकों में तब्दील करने की प्रोसेस को ही नेशनलाइजेशन कहा गया। इसकी जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि उस जमाने में 1969 में सरकारी बैंक ना के बराबर थे और भारत सरकार को अगर गवर्नमेंट पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करना था, गवर्नमेंट योजनाओं को इंप्लीमेंट करना था, तो उसके लिए उन्हें सरकारी बैंकों की आवश्यकता थी। Aditya good evening dear, good evening. ठीक है, तो यहां पर एक शर्त निकलकर सामने आती है। अब आप सोचिए कि आजादी से पहले 1947 से पहले 600 से भी ज्यादा बैंक, प्राइवेट बैंक हिंदुस्तान में काम कर रहे थे। तो 1969 में इतने सारे बैंक्स हिंदुस्तान में वर्किंग थे और इतने सारे बैंकों में से किन बैंकों को गवर्नमेंट बैंक में तब्दील किया जाए, कोई तो क्राइटेरिया होगा। जैसे अगर 100 वैकेंसी है तो उन 100 वैकेंसीज के लिए किन लोगों को चुना जाए, उसी के लिए होता है एग्जाम। तो हजारों लोग उसके लिए क्या करते हैं, फॉर्म फिल करते हैं। फिर हम एक एग्जाम लेते हैं और एग्जाम में जो मेरिट 100 पोजीशन पर जो लोग आते हैं हम उन्हें चुन लेते हैं। ठीक इसी प्रकार यहां पर सरकार ने एक शर्त रखी, क्राइटेरिया रखा कि जिन बैंकों के पास पब्लिक डिपॉजिट या पब्लिक कैपिटल 50 करोड़ है, बहुत सारे प्राइवेट बैंक्स थे जो कि हिंदुस्तान में काम कर रहे थे, किन्हें सरकारी बैंक में तब्दील किया जाएगा। इसका क्राइटेरिया यह था कि जिन बैंकों के पास पब्लिक डिपॉजिट 50 करोड़ या उससे ज्यादा है, वही बैंक नेशनलाइजेशन प्रोसेस के तहत सरकारी बैंकों में तब्दील होंगे, बाकी नहीं। तो अगर किसी भी बैंक के पास पब्लिक डिपॉजिट 50 करोड़ से कम थी तो उन बैंकों को नेशनलाइज नहीं किया गया। क्लियर है? तो ये अमाउंट भी आपको अच्छे से याद रखना है कि फर्स्ट नेशनलाइजेशन में क्राइटेरिया क्या था, मिनिमम पब्लिक डिपॉजिट वहां पर कितनी रखी गई, तो आपका आंसर हो जाएगा 50 करोड़। और ऐसे बैंक टोटल कितने निकले जिनके पास 50 करोड़ की पब्लिक डिपॉजिट थी, तो ऐसे टोटल बैंक आपके यहां पर निकल कर आते हैं 14, यानी कि 14। 14 बैंक्स आपके निकल कर आते हैं, 14 बैंक निकल कर आते हैं जो कि आपके क्या थे, इस क्राइटेरिया को फुलफिल करते थे। और ये 14 बैंक कौन-कौन से हैं? Central bank of India, bank of India, Punjab national bank, bank of Baroda, United commercial bank और यूको बैंक। 6 ये हो गए। इसके बाद सातवां बैंक आपका यहां पर बनेगा देना बैंक, आठवां बैंक बनेगा यूनाइटेड बैंक, इसके बाद नौवां बैंक बनेगा सिंडिकेट बैंक, दसवां बैंक बनेगा इलाहाबाद बैंक, ग्यारहवां बैंक बनेगा इंडियन बैंक, बारहवां बैंक बनेगा, अ, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया, तेरहवां बैंक बनेगा bank of Maharashtra and fourteenth number पर इंडियन ओवरसीज बैंक। फोर्टीन्थ नंबर पर क्या होगा? Indian overseas bank. Right, clear है?
इतनी बात सबको क्लियर है? देन से यस एवरीवन। जहां पर जरूरत पड़े आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, एक एक चीज को ध्यान से सुनते हुए चलिएगा। यहां तक सारी चीजें क्लियर है। अब इन सभी के सभी बैंकों की बात अगर यहां पर मैं करूं तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी, स्टैब्लिशमेंट हुआ था 1911 में, 1911 में Central Bank of India founded. Bank of India founded in 1906, Punjab National Bank founded in 1894, 1894 में पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना हुई थी। Bank of Baroda founded in 1908, 1908 में बैंक ऑफ बड़ौदा आपका यहां पर स्टैब्लिश हुआ था। United Commercial Bank established in 1950। अच्छा, एक और चीज याद रखिएगा, जितने भी बैंक नेशनलाइज हुए हैं, जितने भी बैंक नेशनलाइज हुए हैं उन सभी नेशनलाइज बैंकों में सबसे लास्ट में जो एस्टैब्लिश्ड बैंक था वो यूनाइटेड कमर्शियल बैंक ही था। No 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 no, ये यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया था, ये तो यूनाइटेड कमर्शियल बैंक है। इसी बैंक को शॉर्ट में यूको बैंक कहा जाता है। माफी चाहूंगा, इसको करेक्ट कीजिएगा। ये है यूको बैंक का फुल फॉर्म। यूको बैंक सुना है? अब तो ये मर्ज हो चुका है, लेकिन सुना था यूको बैंक? हाँ या ना? हाँ या ना? United Commercial Bank established in 1943, 1943 में इसे एस्टैब्लिश किया गया था, 1943 में। इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी आदित्य आगे, है ना, लेकिन जरूरत पड़ने पर स्क्रीनशॉट ले लोगे तो नोट्स बना पाओगे, right. Okay, Canara Bank established in 1906, Canara Bank की स्थापना हुई थी 1906 में, ठीक है। केनरा बैंक के बाद आगे बात करते हैं 14 बैंक्स में से, तो Dena Bank established in 1938। Dena Bank कब एस्टैब्लिश हुआ? 1938 में हुआ। ये बैंक है United Bank of India. United Bank of India founded in 1950 and this is the last bank, या सबसे बाद में एस्टैब्लिश किया गया बैंक कि टोटल 19 बैंक्स आपके नेशनलाइज हुए थे। ये तो आपने कभी ना कभी किसी ना किसी बैंकिंग बुक में आपने पढ़ा होगा, अगर आपने तैयारी की होगी कि भारत में टोटल नेशनलाइज बैंकों की संख्या 19 थी और उन 19 नेशनलाइज बैंकों में से जो सबसे बाद में एस्टैब्लिश किया गया बैंक था वो यूनाइटेड बैंक ऑफ इंडिया था। इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था 1950 में, 1950 में। देन आता है आपका Syndicate Bank. Syndicate Bank founded in 1921। Then Allahabad Bank 1865, ये सबसे पुराना बैंक था नेशनलाइज बैंकों में। अब तो ये बैंक मर्ज हो चुका है, लेकिन जितने भी नेशनलाइज बैंक थे उसमें सबसे पुराना बैंक आपका कौन सा था? वो था आपका यहाँ पर Allahabad Bank. Then Indian Bank, Indian Bank founded in 1907। Union Bank of India founded in 1919, जहां पर 19 का यूनियन बने, ट्रिक देखो बड़ी ही सिंपल सी ट्रिक है, जहां पर 19 का यूनियन बने 119 सेकंड 19, 19 का union, union bank of India. Bharat को यूनाइटेड रखने की जिम्मेदारी महात्मा गांधी की थी, मोहनदास करमचंद गांधी। तो गांधी जी के हाथों से 1919 में हेडक्वार्टर बनता है मुंबई में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया का उद्घाटन हुआ था महात्मा गांधी के हाथों। क्वेश्चन एक बार एग्जाम में बना था कि निम्नलिखित में से किस बैंक का उद्घाटन इनॉग्रेशन महात्मा गांधी के द्वारा हुआ था। आंसर आपका बन जाता है union bank of India, right. Bank of Maharashtra founded in 1935, Indian Overseas Bank founded in 1937। तो ये सब इनके एस्टेब्लिशमेंट ईयर हैं। अब आपके मन में सवाल होगा कि सर क्या ये सभी ईयर आपको याद करने हैं? तो आंसर इज नो। जो बैंक करंटली आपके वर्किंग है, इस समय आपके यहाँ पर वर्किंग है, बस उन्हीं बैंकों को याद रखना है, इनको याद रखने की जरूरत आपको नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट डेट याद करनी होंगी। देखो तान्या का क्वेश्चन आ गया है कि सभी की एस्टेब्लिशमेंट डेट याद करनी होगी। आंसर इज नो। अब आपको एस्टेब्लिशमेंट डेट केवल 12 बैंकों की याद करनी है, ओनली 12 बैंक, जिनमें से आपका SBI भी इसी में ऐड है। तो टोटल नेशनलाइज बैंक अब इंडिया में 11 ही हैं। टोटल नेशनलाइज बैंक अब इंडिया में 11 ही हैं। SBI को जोड़ लें तो सरकारी बैंकों की कुल संख्या 12 है। इनके बारे में मैं आपको बताऊंगा टाइप्स ऑफ बैंक्स वाले चैप्टर में, आगे के सेशंस में टाइप्स ऑफ बैंक्स वाले चैप्टर्स में आपको आ, वहां पर मैं इन सभी बैंकों के बारे में डिटेल में बताऊंगा। तो आपको याद करना उन्हीं बैंकों को है जो करंटली वर्किंग है। यहां तक का सेशन सभी को समझ आया हो, क्लियर रहा हो, then give me a big thumbs up कि हाँ सर सारी चीजें क्लियर हैं। यहां तक का डिस्कशन क्लियर है, देन से यस एवरीवन कि यहां तक सर सब कुछ क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फर्स्ट नेशनलाइजेशन बिल्कुल क्लियर है, 14 बैंक थे, क्राइटेरिया था आपका 50 करोड़ का, है ना, टोटल 14 बैंक्स के पास थे, एस्टेब्लिशमेंट ईयर हमारे पास है। नेशनलाइजेशन की प्रोसेस का मतलब है कि प्राइवेट बैंकों को सरकारी बैंक में तब्दील आपका यहां पर किया गया। क्लियर है यहां तक सारी बातें। अच्छा, एक और क्वेश्चन, बैंकिंग या सरकारी बैंक्स या बैंक्स सेविंग डे, एक बार एक एग्जाम में क्वेश्चन आया था, बैंकों के लिए बचाव दिवस या बैंक्स सेविंग डे। सेविंग का मतलब बचत से नहीं है, सेविंग का मतलब सुरक्षा से है। तो बैंक सेविंग डे किस तारीख को मनाया जाता है या सरकारी बैंकों का सुरक्षा दिवस? एक्चुअली 19 जुलाई 1969 को बड़े पैमाने पर नेशनलाइजेशन हुआ, तो इसी बैंक इसी दिवस को यहां पर बैंकों का सुरक्षा दिवस भी मनाया जाता है। तो ये पॉइंट भी याद रखिएगा, बैंकों का सुरक्षा दिवस, सरकारी बैंकों के लिए सुरक्षा दिवस कौन सी तारीख? 19 जुलाई होगी। कभी भी एग्जाम में आ जाए क्वेश्चन आपको वहां पर करना होगा। इसी क्रम में आपको बताना है इस क्वेश्चन का आंसर। चलिए दिमाग लगाइए, आपके सामने एक पॉपअप ओपन हो जाएगा क्विज का, कोई भी कमेंट सेक्शन में आंसर नहीं करेगा, सभी को पॉपअप आपके सामने ओपन हो जाएगा एमसीक्यू का, उसी पर आपको ऑप्शन टिक करना है। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। Question number 1, who was the prime minister of India when banking nationalisation was done in 1969? 1969 में जब बैंकिंग नेशनलाइजेशन आपका हुआ था उस समय भारत के प्रधानमंत्री आपके यहां पर कौन थे? क्वेश्चन आपका यहां पर यह बनता है और आपको क्या करना है, 1969 में बैंकिंग की अगर हम बात यहाँ पर करें तो उस समय आपके यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर कौन थे, ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताना है, फटाफट से इसका आंसर दीजिएगा। गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई। यहां पर करेक्ट आंसर जो आपका बनेगा वो रहेगा आपका option number B. I know कि कुछ लोग इसको क्लिक नहीं कर पा रहे होंगे, अगर कुछ भी रॉन्ग दिख रहा है तो आप इसका आंसर करेक्ट लगाएंगे इंदिरा गांधी, राइट। इसका सही जवाब आपका इंदिरा गांधी बनेगा, इसे करेक्ट कीजिएगा। क्लियर है मेरी बात? एक और क्वेश्चन है, जरा उसका भी आंसर पहले यहां पर दीजिएगा, फिर हम लोग सेकंड नेशनलाइजेशन पर आएंगे। एक और क्वेश्चन है, जितने भी लोगों ने इंदिरा गांधी यहां पर टिक किया है वो लोग यहां पर बिल्कुल सही हैं। अब अगला क्वेश्चन आपके सामने फिर से पॉपअप आपके सामने ओपन होगा, फिर से पॉपअप आपके सामने ओपन होगा और आपको इसका आंसर यहां पर टिक करना है। ध्यान से इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा। Which nationalised bank was merge with the Punjab National Bank in 1993? 1993 में पंजाब नेशनल बैंक के साथ किस बैंक को आपका यहां पर मर्ज किया गया था? इस क्वेश्चन को देखिए और बताइएगा इसका सही जवाब क्या बनेगा। इसका आंसर टिक कीजिएगा और बताइएगा सही जवाब। सात लोग अभी भी ऐसे हैं जिन्होंने आंसर सही नहीं दिया है, मतलब आंसर दिया ही नहीं है। सात लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक आंसर नहीं दिया है, अनआंसर्ड है सेवन लोग, गलत जवाब दिया है नौ लोगों ने, डिलीट कर दिया है छह लोगों ने, एक इस व्यक्ति इंतजार कर रहा है, किसी ने भी सही जवाब नहीं दिया अभी तक। Which nationalized bank was merged with the Punjab National Bank in 1993? 1993 में किस बैंक का विलय पंजाब नेशनल बैंक में किया गया था? Punjab and Sind Bank, Bank of Rajasthan, New Bank of Punjab, New Bank of India और न्यू बैंक ऑफ हिंदुस्तान। ध्यान से आंसर बताइएगा। रॉन्ग दिखा रहा है, क्यों भाई? इसका करेक्ट आंसर जो आपके यहां पर बनेगा, इसका सही जवाब जो है वो न्यू बैंक ऑफ इंडिया है। तो आप लोगों ने आंसर क्या दिखाया? कितने लोगों ने ऑप्शन नंबर डी टिक किया है? कितने लोगों ने ऑप्शन नंबर डी टिक किया है? चार लोगों ने, डायमंड, चार लोगों ने। जितने भी लोगों ने New Bank of India tick किया है उन लोगों का आंसर यहां पर बिल्कुल सही है। सो डोंट टेक टेंशन। हाँ जी, बिल्कुल सही है। अब ये ऐसा क्या है या ये न्यू बैंक ऑफ इंडिया क्यों मर्ज हुआ, इसके बारे में मैं आपको अभी डिस्कशन आप सभी के साथ यहां पर करूंगा। ठीक है, correct answer option number D होगा। क्यों, और इसको चलिए हम लोग यहाँ पर समझ लेते हैं सारी चीजों को, आपके डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। हो सकता है कुछ टेक्निकल इश्यू हो, डोंट टेक टेंशन। सही जवाब आपका न्यू बैंक ऑफ इंडिया है। अगर आपने न्यू बैंक ऑफ इंडिया लगाया है तो वो वहां पर बिल्कुल सही है। यहां देखिएगा, सेकेंड नेशनलाइजेशन की बात करें तो भारतीय banking system का फर्स्ट नेशनलाइजेशन हो जाता है 1969 में कंप्लीट। फिर सेकेंड नेशनलाइजेशन होता है आपका 1980 में, 1980 में सेकेंड नेशनलाइजेशन आपका यहां पर होता है। तारीख आप लोग यहां पर नोट कर लीजिएगा, 15 अप्रैल 15 अप्रैल 1980 तारीख नोट करिएगा। सेकंड नेशनलाइजेशन की जो डेट आपकी यहां पर बनेगी वो बनेगी 15 अप्रैल 1980। RBI की मदद से भारत सरकार ने एक बार फिर से नेशनलाइजेशन किया भारतीय बैंकों का, लेकिन यहां पर क्राइटेरिया आपका इंक्रीज कर दिया। यानी कि फर्स्ट नेशनलाइजेशन में जो क्राइटेरिया था 50 करोड़ पब्लिक डिपॉजिट का, ये क्राइटेरिया यहां पर बढ़ जाएगा और अब उन्हीं बैंकों को यहां पर नेशनलाइज किया गया जिनके पास मिनिमम पब्लिक डिपॉजिट कितनी थी। कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएगा जिनके पास मिनिमम पब्लिक डिपॉजिट थी आपकी 200 करोड़। तो यहां पर क्राइटेरिया आपका यहां पर इंक्रीज किया गया, बट ऑब्वियस कि जब क्राइटेरिया आपका यहां पर बढ़ गया कि अब कम से कम 200 करोड़ या उससे ऊपर की पब्लिक डिपॉजिट वाले बैंकों को ही नेशनलाइज आपका यहां पर किया जाएगा, तो ऐसी कंडीशन में टोटल बैंक्स जो आपके निकल कर आते हैं जिन्हें नेशनलाइज किया गया, प्राइवेट बैंक से सरकारी बैंकों में कन्वर्ट किया गया, प्राइवेट बैंक से गवर्नमेंट बैंक में तब्दील किया गया, ऐसे बैंकों की कुल संख्या बनती है छह। ठीक है, ऐसे बैंकों की कुल संख्या बनती है छह। पहला बैंक है आंध्रा बैंक, दूसरा बैंक है कॉर्पोरेशन बैंक, तीसरा बैंक है न्यू बैंक ऑफ इंडिया, चौथा बैंक है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स, पांचवा बैंक है पंजाब एंड सिंध बैंक और छठा बैंक है विजया बैंक। एक बात याद रखिएगा कि टोटल छह बैंक आपके नेशनलाइज हुए थे, लेकिन आगे चल के सेकेंड नेशनलाइजेशन वाले बैंकों की कुल संख्या पांच ही बची थी, ओनली फाइव। क्योंकि हमने अभी अभी एक क्वेश्चन डिस्कस किया कि न्यू बैंक ऑफ इंडिया नाम का एक बैंक था, यह बैंक कुछ ही समय के बाद किसमें मर्ज कर दिया गया, इस बैंक को फाइनली मर्ज कर दिया गया पंजाब नेशनल बैंक के साथ। 1993 में यह बैंक काफी फाइनेंशियली वीक हो गया, तो इस बैंक को मर्ज कर दिया गया पंजाब नेशनल बैंक के साथ। तो 1993 से लेकर काफी लंबे वक्त तक ये पांचों बैंक आपके यहां पर काम करते रहे और इनकी संख्या टोटल पांच ही रही सेकंड नेशनलाइजेशन में। इन पांचों बैंकों के नामों को याद करने की जो ट्रिक आपकी यहां पर बनती है वो मैंने कई बार आप सभी के साथ डिस्कस की है। ट्रिक आपकी यहां पर बनती है वोकैप। ट्रिक आपकी यहां पर बनती है वोकैप। क्या बनती है भाई? Vocab, V O C A P. English में बेहतर करना है तो वोकैबुलरी बेहतर होनी चाहिए, राइट? और वोकैबुलरी को शॉर्ट में क्या कहते हैं? वोकैब कहते हैं कि नहीं? यस और नो? वोकैबुलरी को शॉर्ट में क्या कहते हैं? वोकैब। तो वोकैब में लास्ट में बी की जगह यहां पर पी है और बस अगर आपको ये नाम याद है तो आपका काम बन गया। वी फॉर विजया बैंक, ठीक है, O for Oriental Bank of Commerce, ये रहा, ठीक है, C for Corporation Bank, A for Andhra Bank और P for Punjab and Sind Bank, Punjab and Sind Bank. कितने लोगों को यह ट्रिक पहली बार पता चल रही है ईमानदारी से?
मी मी एम ई मी लिख दीजिएगा। कितने लोगों को ये ट्रिक पहली बार पता चल रही है? बाकी लोग जो रेगुलरली क्लास में जुड़ते हैं उनको तो ये ट्रिक पता है। जितने लोगों को पहली बार ये ट्रिक पता चल रही हो एक बार मी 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 लिख दें, और अगर ट्रिक पसंद आई हो और ट्रिक याद कितने लोगों को हो गई है थम्स अप कर दो फटाफट से। जितने लोगों को ये ट्रिक याद हो चुकी हो वो थम्स अप कर देंगे। वोकैब की ट्रिक, तो वोकैब की ट्रिक में वो पाँचों बैंक आ जाते हैं जिनका नेशनलाइजेशन सेकंड नेशनलाइजेशन में हुआ था, और इन बैंकों को छोड़कर बाकी सभी बैंक फर्स्ट नेशनलाइजेशन में नेशनलाइज हुए थे। क्लियर है? कोई ऐसा जिसने पहली बार इसको पढ़ा हो, पहली बार इसको रीड किया हो, तो अगर आप लोगों के सामने पाँच ऑप्शन रखे जाएँ और आपसे ये पूछा जाए कि इन पाँच बैंकों में से कौन सा बैंक फर्स्ट नेशनलाइजेशन में नेशनलाइज हुआ, कौन सा सेकंड, तो क्या आप आसानी से आइडेंटिफाई कर पाएँगे? अगर उन पाँच बैंकों के नामों में से कोई भी बैंक का नाम इस ट्रिक में आता है तो वो सेकंड नेशनलाइजेशन में नेशनलाइज हुआ, नहीं तो वो फर्स्ट नेशनलाइजेशन में नेशनलाइज हुआ। क्लियर है ये बात? Then give me a big thumbs up कि यस सर बिल्कुल क्लियर है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए इसी क्रम में एक और क्वेश्चन आप सभी के सामने आएगा। चलिए तो आगे बात करते हैं। चलिए पहले से, चलिए फटाफट से इसके आंसर यहां पर देना शुरू कीजिएगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर फटाफट से देना शुरू करिएगा सभी लोग, है ना। क्वेश्चन नंबर, इसका आंसर यहां पर यह कि which nationalised bank was merge. अच्छा ये क्वेश्चन तो हम लोगों ने डन कर लिया था ना। हाँ सर ये वाला तो हो गया था, ये वाला क्वेश्चन बाकी है, राइट। ओके मैंने आगे की बजाय पीछे मैं आपके साथ यहां पर चला गया था, ये डिस्कशन हुआ। देन क्वेश्चन नंबर दिस 19 में विलय कर दिया गया था, ये तो हो गया था। ये क्वेश्चन आपके लिए नया है, चलिए इसका आंसर यहां पर देना है आप सभी को। ओके वो पुराना क्वेश्चन था। Which of these banks was not associated with the State Bank of India in 1959। जिन लोगों ने कल की क्लास लगाई थी उसमें मैंने आप सभी को SBI का यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात करें तो उसकी हिस्ट्री के बारे में आप सभी के साथ डिस्कस किया था। इसका आंसर कोई भी कमेंट सेक्शन में नहीं देगा। पॉपअप आपके सामने क्वेश्चन का क्विज का ओपन हो गया होगा, पॉपअप पर क्लिक कीजिए और बताइएगा सही जवाब। कौन सा बैंक 1959 में SBI से रिलेटेड बैंक आपका यहां पर नहीं था। 11 लोगों ने अभी तक कोई भी आंसर नहीं दिया है, 9 लोगों ने अभी तक कोई आंसर नहीं दिया है, 8 7 5 लोगों ने गलत जवाब दिए हैं, 2 लोगों ने सही जवाब दिए हैं। ठीक है, बाकी लोग फटाफट से आंसर देना। 5 लोगों ने अभी भी आंसर नहीं दिया है, आंसर दीजिए फटाफट, सभी लोग आंसर दे भाई। State Bank of Bikaner, State Bank of Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank of Patiala और स्टेट बैंक ऑफ अमृतसर। बताओ सही जवाब। 3 लोग बाकी हैं जिन्होंने आंसर नहीं दिया है, बाकी लोगों ने आंसर आपके यहां पर दे दिया है। इस क्वेश्चन का जो सही जवाब आपके यहां पर बनता है वो बनता है स्टेट बैंक ऑफ अमृतसर। इस नाम का कोई बैंक था ही नहीं। ठीक है, State Bank of Patiala, Hyderabad, Jaipur, Bikaner, ये सभी आपके SBI के सहयोगी बैंकों में काउंट होते थे, ये तो आपको पता है ना। क्लियर है मेरी बात? तो ये यहां पर सही जवाब रहेगा option number E, Amritsar is the right answer here. Clear है? अच्छा, इस तरीके की प्रैक्टिस आप और करना चाहते हैं या नहीं?
हाँ, डायमंड वाले आपके यहाँ पर बिल्कुल सही है, सात लोगों ने यहाँ पर डायमंड लिख कर दिया है, तो सात लोगों ने बिल्कुल सही जवाब यहाँ पर दिया है, ठीक है। आ, हरिता कोई बात नहीं। अच्छा, आप लोग इसी तरह के टॉपिक्स की और प्रैक्टिस करना चाहते हैं या नहीं? यस और नो। क्या आपको मजा आ रहा है इस तरीके की प्रैक्टिस करने से? टॉपिक वाइज अगर आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो कहां से करेंगे, कैसे करेंगे, क्या आप ये जानना चाहते हैं? जी हाँ, तो वो आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं Embibe एप्लीकेशन पर और बताऊंगा कि आप कैसे प्रैक्टिस यहां पर कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए हम Embibe एप्लीकेशन पर यहां पर चलेंगे और उसका जो प्रैक्टिस वाला फीचर है वो मैं आपको दिखाता हूं, जिससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी प्रैक्टिस करने के लिए। ओके एवरीवन, तो चलिए एक बार हम लोग विजिट करेंगे Embibe की एप्लीकेशन पर। Embibe एप्लीकेशन पर आने पर या Embibe की वेबसाइट पर आने पर आप क्या कर सकते हैं, किस तरीके से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं वो ध्यान से देखिएगा। आपको सबसे पहले Embibe की एप्लीकेशन पर आना है और सबसे पहले अपना गोल सिलेक्ट करना है। गोल आपको कैसे सिलेक्ट करना है, साइड में ये जो पॉपअप आपको नजर आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए। आप गवर्नमेंट जॉब हासिल करना चाहते हैं तो गवर्नमेंट जॉब वाले पर आपको यहां पर क्लिक करना है। गवर्नमेंट जॉब वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप बैंकिंग एग्जामिनेशंस की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो बैंकिंग पर क्लिक करेंगे और आगे बढ़ेंगे। उसके बाद आप, आपको यहां पर सिलेक्ट करना होगा कि आप पर्टिकुलर किस एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल सबसे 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 करीबी एग्जाम आपका IBPS RRB officer scale one mains का है और जीए के लिए आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं, लैंग्वेज आप यहां से सिलेक्ट करेंगे और अब आपके गोल के हिसाब से जो मॉडिफाई चीजें हैं वो आपके सामने है। प्रैक्टिस आप कैसे करेंगे, बहुत आसान है। प्रैक्टिस करने के लिए आपको यहां पर प्रैक्टिस टैब नजर आ जाएगा। प्रैक्टिस टैब पर क्लिक करने के बाद अब आपके सामने सारे ऑप्शंस यहां पर ओपन हो जाएंगे। आप सब्जेक्ट वाइज यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। ऊपर की तरफ आपको यहां पर दिख जाएगा। Wonderful MCQ practice sir, Ayushi Rathore is saying. आगे आगे हम लोग बहुत सारे एमसीक्यूज की प्रैक्टिस भी इसी प्लेटफॉर्म पर करेंगे, जिससे आपको तुरंत के तुरंत रिजल्ट मिल जाएगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कितने गलत किए हैं। तो आप यहां पर प्रैक्टिस कर सकते हैं chapter wise, alphabet test, coding decoding, data sufficiency, है ना। आप चाहें तो ये सारी बुक्स की प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये सारी की सारी बुक्स आपको परचेस करने की जरूरत नहीं है। इन सारी बुक्स के क्वेश्चंस आपको यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाते हैं और आप यहाँ पर क्लिक करके आसानी से टॉपिक वाइज प्रैक्टिस कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर मान लेते हैं IBPS RRB officer scale one, यहां पर अगर आप जनरल अवेयरनेस के लिए, बैंकिंग के लिए आप प्रैक्टिस यहां पर करना चाहते हैं तो इसके लिए आप यहां पर आएंगे तो आपको यूनिट्स यहां पर देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। यूनिट्स आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगी। इसमें आप जनरल अवेयरनेस की यूनिट आपको यहां पर देखने को मिलेगी, दिख रहा है जनरल इंग्लिश के नीचे जनरल अवेयरनेस, हमने इस पर क्लिक कर दिया। जनरल अवेयरनेस पर हमने यहां पर क्लिक कर दिया है तो करंट अफेयर्स की प्रैक्टिस आप यहां पर कर पाएंगे।
ठीक है, करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप लोग यहाँ पर कर पाएंगे, आपके सामने वहां पर ओपन हो गए हैं। ठीक है, इस बुक की जगह अगर आप किसी दूसरी बुक की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हम दूसरी बुक की भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। हम जनरल अवेयरनेस वाले टैब पर ही आ जाते हैं। जनरल अवेयरनेस वाले टैब पर आने के बाद अब हमारे सामने जो भी बुक्स वगैरह ओपन होंगी वो जनरल अवेयरनेस के लिए ही होंगी। Embibe की बिग बुक से भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये Embibe की बिग बुक, आपने सोचा इसका नाम बिग बुक क्यों है? इसका नाम बिग बुक इसलिए क्योंकि एक बहुत ही बड़ी किताब है। अगर इन इस किताब के अंदर जितने क्वेश्चंस हैं ना, हजारों क्वेश्चंस हैं। अगर ये फिजिकल फॉर्म में किताब होती, पेपर फॉर्म में किताब होती तो ये कम से कम इतनी मोटी किताब होती। चलिए, ये जनरल अवेयरनेस जीए की बिग बुक है, इस पर हम टिक करेंगे। हमें प्रैक्टिस करनी है, राइट। तो हमें प्रैक्टिस किस यूनिट की करनी है? सर हमें प्रैक्टिस करनी है बैंकिंग अफेयर्स की या bankingawareness की। हम इकोनॉमी से संबंधित क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, स्टैटिक जीके या फिर नेशनल और इंटरनेशनल करंट अफेयर्स से रिलेटेड। अभी हमें बैंकिंग और फाइनेंशियल अवेयरनेस से रिलेटेड प्रैक्टिस करनी है तो हम इस पर टिक करेंगे। अब आपके सामने टॉपिक्स आ जाएंगे, ठीक है, कि अगर हम मान लेते हैं कि हमें इंडियन बैंकिंग सेक्टर टॉपिक से संबंधित प्रैक्टिस यहां पर करनी है, इस पर आप टिक करेंगे तो आपके सामने टॉपिक आ गया इंडियन बैंकिंग सेक्टर। ऊपर देखिएगा यहां पर टोटल कितने क्वेश्चंस हैं, दिख रहा है सभी को? आप लोग शायद देख नहीं पा रहे हैं, आ, टिक हो गया गलती से। 5000 से भी ज्यादा क्वेश्चंस इसमें आपके यहां पर शामिल हैं, ठीक है, 5000 से भी ज्यादा, सभी टॉपिक्स को अगर मिला लें तो 5000 से भी ज्यादा क्वेश्चंस इसमें शामिल हैं। बिग बुक की अगर हम बात यहां पर करें, ठीक है, वापस चलते हैं बिग बुक पर। बिग बुक पर आते हैं और मान लेते हैं हम आ जाते हैं इकोनॉमी या जीके पेनोरमा वाले टॉपिक पे आ जाते हैं। जीके पेनोरमा वाले टॉपिक पे आने के बाद ऑर्गेनाइजेशन, पर्सनालिटीज और इवेंट्स पर क्लिक करते हैं और हमें जीके से संबंधित प्रैक्टिस आपकी यहाँ पर करनी है। तो स्टैटिक जीके से संबंधित, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल स्पोर्ट्स से रिलेटेड हम प्रैक्टिस यहाँ पर करना चाहते हैं, खेलों से संबंधित जीके की प्रैक्टिस हम यहाँ पर करना चाहते हैं, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, स्पोर्ट्स पर क्लिक करेंगे। स्पोर्ट्स पर क्लिक करने के बाद आपको नजर आएगा कि 30 किताबों से दो हज़ार अंठानवे क्वेश्चन, 2000 क्वेश्चंस स्पोर्ट्स की कैटेगरी से स्टैटिक जीके में आपको यहाँ पर नजर आ जाएगा। 2000 क्वेश्चंस आपको यहाँ पर मिलेंगे। प्रैक्टिस आप यहाँ पर टिक करेंगे तो यहाँ पर क्वेश्चंस आपको दिखने लग जाएंगे। आप एक एक करके प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं। इस तरीके से आप टॉपिक वाइज प्रैक्टिस यहाँ पर कर पाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? बैंकिंग हो, करंट अफेयर्स हो, स्टैटिक हो, उसकी प्रैक्टिस के लिए आपको कुछ नहीं करना है, अपना गोल यहां पर सिलेक्ट करना है और इस तरीके से क्वेश्चंस आपके सामने आपका यहां पर आ जाएगा और आप यहां पर प्रैक्टिस शुरू कर सकते हैं। राइट, क्लियर है मेरी बात? सभी को यहां तक मेरी बात क्लियर है? देन से यस कि हाँ सर, इस तरीके से हम यहां पर प्रैक्टिस कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो आज थोड़ा सा वक्त निकालिएगा और थोड़ा सा Embibe एप्लीकेशन को, Embibe app को आपको क्या करना है, एक्सप्लोर करना है। जिस तरीके से जीए की बिग बुक है, उसी तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज, क्वांट, रीजनिंग, कंप्यूटर सभी सब्जेक्ट्स की आपको बिग बुक यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। क्वांट से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो भी आपको यहाँ पर वर्चुअल फॉर्म में मिल जाएंगी। रीजनिंग से संबंधित बुक्स हैं वो भी आपको मिल जाएंगी। इंग्लिश लैंग्वेज से संबंधित बुक्स हैं वो भी मिल जाएंगी। जीए से संबंधित बुक्स हैं वो भी मिल जाएंगी। कंप्यूटर से संबंधित भी किताबें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। आप प्रैक्टिस कर पाएंगे। सो आई होप कि आपको ये बात समझ में आई होगी कि किस तरीके से आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर प्रैक्टिस कर पाएंगे। और हाँ, एक बहुत ही यूनिक फीचर है, अगर आप कोई क्वेश्चन गलत कर देते हैं या किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट नहीं करते हैं तो उन क्वेश्चंस की एक रिपोजिटरी बन जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, जनरल अवेयरनेस के, आ, प्रैक्टिस करते हुए, टेस्ट देते हुए 10 क्वेश्चन गलत हुए आपके, तो ये 10 क्वेश्चन जो गलत हुए आप इनकी दोबारा प्रैक्टिस जरूर करना चाहेंगे। तो ये क्वेश्चन रिपोजिटरी में चले जाते हैं। एग्जाम से पहले 10-15 दिन पहले आप ऐसे क्वेश्चंस को रिपोजिटरी से देख सकते हैं जो आपने प्रैक्टिस के दौरान गलत किए हैं, उसका सारा डेटा वहां पर मिल जाएगा और आप समय रहते अपनी उन गलतियों को सुधार कर एग्जाम में बेहतर स्कोर कर पाएंगे। मेरी बात सभी तक पहुंची हो देन से यस और थम्स अप यहां पर दे दीजिएगा कि हाँ सर हमें समझ में आ गया कि किस तरीके से हमें प्रैक्टिस टैब का इस्तेमाल करना है। कल मैं आपको और भी फीचर्स के बारे में बताऊंगा, लेकिन मैं पर्सनली चाहूंगा कि आप लोग इन फीचर्स को जरूर खुद से टेस्ट करें। टॉपिक पर चलते हैं वापस। तो आप लोग ज़रूर यहाँ पर खुद से इन सभी फीचर्स को ज़रूर एक बार एक्सप्लोर कीजिएगा, इस्तेमाल करने का प्रयास कीजिएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट है आपके लिए और सारी चीज़ें आपके, अ, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अलाइन आपकी यहाँ पर की गई हैं, तो सभी लोग इसका लाभ ज़रूर उठाइए। चलिए आगे बढ़ते हैं और क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो यहां तक भारतीय banking system का नेशनलाइजेशन, भारतीय banking system का पहला नेशनलाइजेशन और भारतीय banking system का दूसरा नेशनलाइजेशन सबको क्लियर हो गया। Then give me a big thumbs up. आपके थम्स अप्स की संख्या से मैं समझ जाऊंगा कि हाँ सर यहां तक तो सारी चीजें क्लियर हैं। तो फिर और आगे की बात हम लोग यहां पर करेंगे कि भारतीय banking system का नेशनलाइजेशन होने के बाद 1969 में 14 बैंक्स नेशनलाइज हुए और इन 1980 total 6 banks were nationalise by the, uh, with the help of the RBI. Government ने यहां पर टोटल बैंक्स 19 बैंकों को नेशनलाइज किया। आगे चल के इन बैंकों के बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे, लेकिन टाइप्स ऑफ बैंक्स वाले लेक्चर में। अभी हम आगे बढ़ेंगे, तो अभी हम आगे बढ़ेंगे और देखेंगे अब क्या हुआ। तो जैसे ही हम आगे बढ़ते हैं नेशनलाइजेशन के बाद आरआरबीज यानी कि रीजनल रूरल बैंक्स की स्थापना की बात यहां पर शुरू हो जाती है। सबसे पहले IBPS आरआरबीज के एग्जाम ही निकालेगा, IBPS RRB Clerk और IBPS RRB ऑफिसर स्केल 1, जिनके आप सबसे पहले पेपर अगस्त के महीने में देंगे, प्रीलिम्स अगस्त के महीने में होंगे। On the recommendation of the Narasimham committee, Narasimham committee की सिफारिशों के आधार पर हिंदुस्तान में नए तरह के बैंक एस्टैब्लिश होते हैं जिनका नाम बनता है रीजनल रूरल बैंक्स, यानी कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक। बात समझ में आ रही है? ठीक है। और इनकी शुरुआत, इनका फॉर्मेशन कब हुआ? पहली बार 5 आरआरबीज एस्टैब्लिश किए जाते हैं फर्स्ट टाइम 5 आरआरबीज को एस्टेब्लिश किया जाता है। तारीख आपकी यहां पर बड़ी ही यूनिक है, 2 अक्टूबर अहिंसा दिवस, नॉन वायलेंस डे, गांधी जयंती या फिर शास्त्री दिवस, ये सभी 2 अक्टूबर को होते हैं। तो 2 अक्टूबर 1975 को हिंदुस्तान में पायलट प्रोजेक्ट के तहत टेस्टिंग मोड में यहां पर 5 आरआरबीज को एस्टेब्लिश किया गया और इन 5 आरआरबीज में से सबसे पहला आरआरबी, सबसे पहला रीजनल रूरल बैंक, सबसे पहला ग्रामीण बैंक, सबसे प्रथम, सबसे फर्स्ट, सबसे प्रथम ग्रामीण बैंक, प्रथमा ग्रामीण बैंक आपका यहां पर एस्टेब्लिश होता है। प्रथमा ग्रामीण बैंक की स्थापना आपकी यहां पर होती है उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में। कहां होती है? उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में प्रथमा ग्रामीण बैंक आपका एस्टेब्लिश हो जाता है। हम और बहुत डिटेल में आज डिस्कशन नहीं करेंगे, आज तो मैं केवल आपको एक हिस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूं कि आगे आगे क्या-क्या हुआ। ये बेसिकली एक ट्रेलर है। तो आगे जब हम लोग टॉपिक डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ बैंक्स वाला, तो वहां पर हम इसके बारे में और डिटेल में डिस्कशन करेंगे। तो इस तरीके से 5 आरआरबीज की स्थापना आपकी यहां पर हो जाती है। राइट, क्लियर है मेरी बात? The objective behind the formation of RRBs was to serve the large unserved population of rural areas and promote the financial inclusion. आखिर हमारे देश में रीजनल रूरल बैंकों को क्यों एस्टेब्लिश किया गया, इसकी क्या जरूरत पड़ी? जरूरत ये थी कि, आ, 1975 तक भारत में जो अधिकतर बैंक्स थे ना, या बैंकों की ब्रांचेस थी ना, वो अर्बन एरियाज में थी, यानी कि शहरी क्षेत्रों में, शहरों में थी। ग्रामीण क्षेत्रों में कोई बैंक अपनी ब्रांचेस ओपन नहीं करना चाहता था, वहां बिजनेस नहीं करना चाहता था, क्योंकि वहां पर उन्हें बहुत ज़्यादा कस्टमर नहीं मिल रहे थे। उन्हें बड़े-बड़े उद्योगपतियों को, बड़े-बड़े इंडस्ट्रीज़ को यहाँ पर लोन देना था, इसलिए शहरी क्षेत्रों में कार लोन, घर लोन या होम लोन वगैरह लोग बड़ी आसानी से लेते थे। तो ग्रामीण क्षेत्रों में इनका जो दायरा था वो बड़ा सीमित था। लेकिन सरकार ने देखा कि नहीं, इस तरीके से फिर तो गांव का विकास ही नहीं होगा। एग्रीकल्चर के लिए, कृषि की ज़रूरतों के लिए पैसा अगर किसान को चाहिए, लोन अगर किसान को चाहिए, फसल के लिए लोन चाहिए, बीज के लिए लोन चाहिए, सिंचाई सुविधाओं के लिए लोन चाहिए, तो वो लोन कहां से मिलेगा? तो इसके लिए सरकार ने खुद आरआरबीज को एस्टेब्लिश करने का सुझाव दिया। कमेटी के सुझाव के आधार पर आरआरबीज को आपका यहां पर एस्टेब्लिश किया जाता है और रीजनल रूरल बैंकों की स्थापना आपकी यहां पर हो जाती है। तो अब तक हिस्ट्री में हमने देखा कि किस तरीके से नेशनलाइजेशन हुआ, एसबीआई एस्टेब्लिश हुआ, अब आरआरबीज भी एस्टेब्लिश हो गए हैं। और आगे क्या हुआ सर? तो 1975 आरआरबीज हिंदुस्तान में एस्टेब्लिश हो गए हैं। उसके बाद तीसरा फेज आपका यहां पर शुरू हो जाता है। This is the third phase. पहला फेज था प्री इंडिपेंडेंस, यानी कि आजादी से पहले का फेज।
प्री इंडिपेंडेंस यानी कि 1947 से पहले। फिर सेकेंड फेज में हमने देखा कि हम आज़ाद हो गए और आज़ादी से लेकर 1991 तक क्या-क्या डेवलपमेंट हुआ, तो इसी में SBI आया, इसी में सारी चीज़ें होती हैं, नेशनलाइजेशन हो जाता है। अब थर्ड फेज आ जाता है 1991। क्या आपको पता है कि हमने ये 1991 का ईयर क्यों लिया है? ये 1991 का ईयर इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? कभी सुना है ऐसा कि भारत दिवालिया होने वाला था? कभी सुना है ऐसा कि भारत के पास फॉरेक्स, फॉरेन एक्सचेंज, विदेशी मुद्राओं का भंडार हिंदुस्तान का खत्म होने वाला था? तभी संकट मोचक बनकर आते हैं डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो कि उस समय देश के फाइनेंस मिनिस्टर थे, प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिम्हा राव, और एक प्लान पेश किया जाता है that is LPG. LPG plan आपका यहां पर पेश किया जाता है। ये एलपीजी प्लान क्या है? एलपीजी लिक्विड पेट्रोलियम गैस नहीं है, जो हमारे घरों में एलपीजी सिलेंडर होता है ये वे नहीं है। इसमें एल का मतलब है लिबरलाइजेशन, पी का मतलब है प्राइवेटाइजेशन एंड जी का मतलब है ग्लोबलाइजेशन। तो प्राइवेटाइजेशन अभी शुरू नहीं हुआ है, आपको अंधेरे में रखा जा रहा है। प्राइवेटाइजेशन की शुरुआत आपकी 1991 में हो गई थी। इस प्लान को कहा गया राव और Manmohan plan. Rao means PV Narasimha Rao, उस समय देश के प्रधानमंत्री, और मनमोहन प्लान बिकॉज उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह। भारत के पास मात्र एक हफ्ते का, मात्र सेवन डेज का फॉरेक्स बचा था। आप समझ पा रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? आपने कभी ये सुना अभी कुछ ही दिनों पहले कि पाकिस्तान के पास विदेशी मुद्रा खत्म होने वाली है? अगर पाकिस्तान के पास यूएस डॉलर या विदेशी मुद्रा खत्म हो जाती है तो फिर वो फॉरेन कंट्रीज से वस्तुओं को कैसे खरीदेगा? वो अपनी ऊर्जा की जरूरत, energy needs, petrol, crude petroleum, ये सब कैसे खरीदेगा? श्रीलंका की हालत भी बड़ी खराब थी, राइट? तो हमारी भी हालत उस समय बड़ी खराब थी क्योंकि हमारे पास विदेशी मुद्रा भंडार बहुत कम था और हमेशा से हमारी जो एनर्जी नीड्स हैं वो इंपोर्ट पर डिपेंडेंट रही हैं। हमारे देश में इतना क्रूड ऑयल नहीं होता, कच्चा तेल, कि हम अपने देश की ऊर्जा की जरूरत, सबकी स्कूटी और सबकी मोटरसाइकिल में जो पेट्रोल और डीजल पड़ता है, कारों में जो डीजल पड़ता है, उसकी जरूरतों को हम पूरा कर सकें। हमारे पास इतना क्रूड ऑयल नहीं होता, गल्फ कंट्रीज में होता है, राइट? तो हमें खरीदने के लिए डॉलर चाहिए। अगर हमारे पास डॉलर्स नहीं है तो हम यहां पर अपनी ऊर्जा की जरूरतों को पूरा नहीं कर पाएंगे, और अगर पेट्रोल डीजल हमारे देश में नहीं पहुंचेगा तो सोचिए रफ्तार थम जाएगी, फैक्ट्रीज बंद हो जाएंगी। हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, कोयला उतना फास्ट नहीं है जो आसानी से सारी चीज़ों की ज़रूरतों को पूरा कर सके। अब अपनी स्कूटी या बाइक में कोयला तो नहीं डालोगे ना, तो वहां पर हालात बड़े खराब हुए।
तो हम लोगों ने यहां पर डब्ल्यूटीओ से एग्रीमेंट किया, वर्ल्ड <laughs> वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यूटीओ से एग्रीमेंट किया। उनकी शर्तें हमें माननी पड़ी और उनकी शर्तों में से एक शर्त थी कि भैया आप ग्लोबलाइजेशन करो। What is the meaning of the globalization? वैश्वीकरण, मतलब, मतलब कि पूरा विश्व एक ही मार्केट है, एक ही देश है। पूरा विश्व एक ही मार्केट है, एक ही देश है। यानी कि अगर फॉरेन कंट्रीज की कंपनियां हिंदुस्तान में आकर अपना सामान बेच सकती हैं, इसकी अप्रूवल आपको देनी होगी। आजादी से लेकर 1991 तक हमने अपनी इस तरीके की चीजें बड़ी सीमित रखी हुई थी। हमारे देश में एक डर था कि अगर फॉरेन कंपनियां हिंदुस्तान आएंगी, विदेशी कंपनियां हिंदुस्तान आएंगी, तो कहीं हम फिर से गुलाम ना हो जाएं। क्योंकि जब ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान आई थी तो वो भी व्यापार करने ही आई थी, लेकिन धीरे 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 ईस्ट इंडिया कंपनी ने हमें अपना गुलाम बना लिया, राइट। तो आजादी के बाद हम कभी ये तो नहीं चाहेंगे ना कि यूरोपियन कंपनियां, अमेरिकन कंपनियां हिंदुस्तान में आकर अपना सामान बेचें, अपने गोडाउन्स बना लें, अपनी फैक्ट्रीज खोल लें, क्योंकि हमारे अंदर वही डर था अंग्रेजों वाला। तो लेकिन अब हालात बदल चुके हैं। 1991 हम तीन युद्ध लड़ चुके हैं भैया। 1948 पाकिस्तान के साथ युद्ध, 1965 भारत पाकिस्तान युद्ध, 1971 इंडिया बांग्लादेश को लेकर जो भारत पाकिस्तान का युद्ध हुआ, 1962 इंडिया चाइना वॉर और 1947 भारत की आज़ादी। हमने बहुत कुछ देख लिया था और इतने सारे युद्ध जब हमने लड़े तो हमने अपनी एक आर्मी खड़ी कर ली। अब हमें पता था कि कोई भी अंग्रेज या गोरे लोग, फिरंगी, अब हमें गुलाम नहीं बना सकते। कितने लोग मेरी बात समझ पा रहे हैं, कहानी को समझ पा रहे हैं कि आखिर क्यों भारत सरकार ग्लोबलाइजेशन नहीं कर रही थी 1991 तक, और जब विदेशी कंपनियां हिंदुस्तान आ नहीं रही थी, निवेश हिंदुस्तान में आ नहीं रहा था, दैट्स वाई कि हमारे पास फॉरेक्स रिजर्व, विदेशी मुद्रा का भंडार मात्र सात दिनों के लिए बचा था। मजबूरन हमें फॉरेन कंपनियों को इंडिया आने की अप्रूवल देनी पड़ी ताकि ग्लोबलाइजेशन हो, हमारी कंपनियां भी वहां जाकर व्यापार करेंगी और वहां की कंपनियां हमारे यहां पर व्यापार करेंगी, तभी तो आप लोग फॉरेन कंट्रीज के ब्रांड्स के कपड़े पहन पाएंगे ना, तभी तो आप चाइनीज मोबाइल फोन खरीद पाएंगे ना, तभी तो आप एडिडास और ये जो फॉरेन ब्रांड्स हैं इनके शूज खरीदेंगे ना, ब्रांडेड है ये कह पाएंगे ना कि हाँ भैया ये ब्रांडेड शूज हैं, तभी तो आप फरारी कार खरीदेंगे ना। अरे बोलो भाई हाँ या ना। तो हमने ग्लोबलाइजेशन किया, प्राइवेटाइजेशन भी। प्राइवेटाइजेशन सरकार ने पूरी कोशिश की कि कई क्षेत्रों में सरकार की जो सरकारी कंपनियां थीं उन्हें प्राइवेट सेक्टर को दिया जाए, और लिबरलाइजेशन एफडीआई रूल्स में।
यानी कि फॉरेन कंट्रीज इंडिया में आसानी से निवेश कर सकें, जिससे फॉरेक्स रिजर्व बढ़ सके। तो लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, एलपीजी रिफॉर्म्स कहा जाता है। यह देश के इकोनॉमिक डेवलपमेंट का एक बहुत बड़ा माइलस्टोन है, ठीक है। तो जब हमारे देश में नई इकोनॉमिक पॉलिसी लागू हुई 1991, तब से लेकर अब तक अगर हम बैंकिंग डेवलपमेंट देखें या हिस्ट्री देखें, राइट, तो even after the nationalisation and the subsequent regulations that followed, a large portion of the masses is untouched by the banking services. हमारे देश में हमने प्राइवेट बैंकों को सरकारी बैंकों में तब्दील कर दिया। सरकारी बैंकों में तब्दील होने के बाद सरकारी बैंकों की ब्रांचेस गांव में भी ओपन करी गई। 1975 में क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक यानी कि रीजनल रूरल बैंक एस्टैब्लिश किए गए कि भाई गांव-गांव में जाकर, रूरल एरियाज में जाकर आप ब्रांच ओपन करिए, राइट। इसके बावजूद भी हमारे देश की आबादी इतनी अधिक थी कि अभी भी बड़ी संख्या में लोगों के पास बैंकिंग सर्विसेज नहीं पहुंच रही थी या वो फाइनेंशियल सर्विसेज तक नहीं पहुंच पा रहे थे। इसलिए 1991 में, 1991 में कमेटी बनी आपकी नरसिम्हन कमेटी। नरसिम्हन कमेटी ने एक सुझाव दिया। क्या सुझाव दिया? रिकमेंडेशन। रिकमेंडेशन क्या थी कि to allow the entry of private sector players into the banking system. अभी तक तो यही बातचीत चल रही थी कि सरकारी बैंक लाने हैं, सरकारी बैंक बनाने हैं, प्राइवेटाइजेशन से नेशनलाइजेशन करना है, प्राइवेट बैंकों को सरकारी बैंकों में तब्दील करना है, रीजनल रूरल बैंकों को स्टैब्लिश करना है, राइट। लेकिन अब यहां पर नरसिम्हन कमेटी ये कह रही है कि बहुत सारे प्राइवेट बैंक स्टैब्लिश हो गए हैं, सरकार को बैंकिंग सिस्टम में बहुत ज्यादा दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए। बैंकिंग सेक्टर में सरकारी कंपनियां, सरकारी बैंक ही हैं, प्राइवेट प्लेयर्स आएंगे तो सर्विस बेटर मिलेगी। जहां पर ज्यादा कंपनियां होती हैं एक ही प्रोडक्ट बेचने वाली, तो वहां पर आपको प्रोडक्ट भी अच्छा मिलता है, सर्विस भी अच्छी मिलती है। बोलो हाँ या ना? तो यहां पर फिर प्राइवेट सेक्टर बैंकों के एस्टेब्लिशमेंट के लिए नए लाइसेंस इशू करने की बात आई कि अब भारत में और बैंक चाहिए, लेकिन सरकारी नहीं, अब हमें चाहिए प्राइवेट सेक्टर बैंक। तो बहुत सारे बैंकों को लाइसेंस यहां पर दिया गया, प्राइवेट सेक्टर बैंकों के लिए लाइसेंस आपके यहां पर इशू कर दिए गए। तो RBI ने यहां पर ध्यान से सुनिएगा, RBI gave the licence to 10 private entities और नरसिम्हन कमेटी की सिफारिशों के आधार पर देश के सेंट्रल बैंक ने 10 प्राइवेट एंटिटीज को लाइसेंस यहां पर जारी किए, जिसकी वजह से देखिए उसमें बहुत सारे प्राइवेट बैंकों को लाइसेंस जारी किए गए थे, लगभग 10 के आसपास फर्स्ट फेज में, जिसमें से कुछ बैंक सर्वाइव नहीं कर पाए। जो सर्वाइव कर पाए वो है ICICI bank, HDFC bank, Axis bank, IndusInd bank और डीसीबी बैंक। ये बैंकों के नाम आपने जरूर सुने होंगे, डीसीबी डेवलपमेंट कमर्शियल बैंक। तो आपने इन सभी बैंकों के नाम जरूर सुने होंगे। ये उसी समय इन बैंकों को प्राइवेट सेक्टर बैंकों के लिए लाइसेंस आपका यहां पर दिया गया था। इसके बाद नरसिम्हन कमेटी फिर बनाई गई 1998 में बैंकिंग सिस्टम के डेवलपमेंट के लिए। इन्होंने कहा कि जो आपने लाइसेंस यहां पर दिए हैं प्राइवेट प्लेयर्स को, वो नाकाफी हैं, मतलब कि बहुत कम लाइसेंस दिए हैं। हाँ, यूटीआई बैंक था पहले, अब उसे एक्सिस बैंक कहते हैं, पढ़ना, यू आर राइट। तो इसके बाद RBI को बोला कि भैया और बैंकों को लाइसेंस जारी करो। तो इसके बाद सेकेंड फेज में कोटक महिंद्रा बैंक को लाइसेंस दिया गया और 2004 में यस बैंक को लाइसेंस दिया गया। ये भी मरते मरते बचा अभी रिसेंटली, मतलब ये भी अभी क्राइसिस में आ गया था, ये भी डूब सकता था, लेकिन इसे SBI ने बचा लिया। तो इन सभी बैंकों को जो लाइसेंस मिला ना, ये उसी दौरान मिला है, उसी दौर के दौरान आपका मिला था। <clears throat> और प्राइवेट बैंकों के एस्टेब्लिशमेंट के बाद आपको याद होगा 2013 में नए तरह के बैंकों को मतलब यहां पर भी दो और बैंक थे जिनको लाइसेंस दिया गया। 2013 और 14 में थर्ड फेज आपका शुरू हुआ, थर्ड राउंड शुरू हुआ प्राइवेट सेक्टर बैंकों को लाइसेंस देने का, जिसमें दो ही बैंकों को लाइसेंस मिला है, आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और बंधन बैंक। तो ये तभी का सिस्टम है, first phase, second phase and this is the third phase कि आईडीएफसी फर्स्ट बैंक और बंधन बैंक को 2015 में जाकर फाइनली लाइसेंस मिला। तो यहां तक की बात तो आपको समझ में आ गई कि किस तरीके से यहां पर प्राइवेट सेक्टर बैंकों को लाइसेंस आपका यहां पर दिया गया और सारी चीजें हुई। अब इसके बाद की कहानी क्या है, अब तक हमने क्या सीखा मैं आपको वो भी बता देता हूं, जिससे आपको चीजों को समझने में आसानी होगी, और कुछ बाकी सारी चीज़ों को भी आपको यहाँ पर रिकैप करके सारी चीज़ों को बता देता हूँ। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। हमने कहाँ से कहानी शुरू की थी? हमने कहानी शुरू की थी 1770 से, जब बैंक ऑफ हिंदुस्तान की स्थापना हुई थी भारत में सबसे पहले। उसके बाद हमने यहाँ पर डिस्कशन शुरू किया प्रेसिडेंसी बैंकों से, bank of Bengal, bank of Bombay, bank of Madras, तीनों को मर्ज किया गया, imperial bank of India, imperial bank of India बना स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। उसके बाद हमने देखा कि SBI का एस्टेब्लिशमेंट कैसे हुआ। SBI के एस्टेब्लिशमेंट के बाद हमने देखा कि रीजनल रूरल बैंकों की स्थापना आपकी यहाँ पर कैसे हुई। फिर हमने देखा कि 1991 में किस तरीके से एलपीजी रिफॉर्म्स इंडिया में लागू हुए। उसके बाद हमने देखा कि नरसिम्हन कमेटी की सिफारिशों के आधार पर भारत में प्राइवेट बैंक्स को बड़े पैमाने पर क्या दिया गया, लाइसेंस दिया गया। इसके बीच में हम पॉइंट यहाँ पर भूल गए हैं, 1969 में भारतीय बैंकिंग सिस्टम का नेशनलाइजेशन हुआ पहली बार और 1980 में भारत के बैंकिंग सिस्टम का नेशनलाइजेशन हुआ दूसरी बार। क्लियर है मेरी बात? तो अभी तक हम लोग प्राइवेट सेक्टर बैंकों को लाइसेंस देने की जो प्रोसेस है वहां तक का डिस्कशन कर चुके हैं, right. Sir Axis bank recently Citi bank related news. हाँ रिपर्णा, एक्सिस बैंक ने रिसेंटली जो सिटी बैंक था इंडिया में, सिटी बैंक एक फॉरेन बैंक है, विदेशी बैंक है, तो सिटी बैंक का जो कंज्यूमर बिजनेस है इंडिया में, सिटी बैंक का जो कंज्यूमर बिजनेस है इंडिया में, वो अभी रिसेंटली एक्वायर किया है किसने, एक्सिस बैंक ने। तो ये भी क्लियर है। क्वेश्चन नंबर वन के डिस्कशन के साथ क्वेश्चन नंबर वन आप सभी के सामने है, आराम से रीड कीजिए और बताएगा इसका सही जवाब।
The subsidiaries of SBI were nationalised in which year? अगर हम बात करें एसबीआई की सब्सिडरीज की, हम लोगों ने डिस्कशन किया था एसबीआई की हिस्ट्री में, एसबीआई के जो सहायक बैंक हैं, सब्सिडरीज बैंक आपके यहाँ पर बनते हैं, तो एसबीआई के सहायक बैंक किस वर्ष राष्ट्रीयकृत हुए थे, नेशनलाइज हुए थे? एसबीआई के नेशनलाइज बैंकों की बात करें, सॉरी एसबीआई के सब्सिडरीज बैंकों की बात करें तो subsidiaries bank of SBI were nationalised in which year? Total आठ सब्सिडरीज बैंक थे जिसके बारे में मैंने क्लास में आप सभी से डिस्कशन किया था, और ये आठ के आठ जो सब्सिडरीज बैंक आपके यहाँ पर बनते हैं वो किस ईयर में आपके यहाँ पर नेशनलाइज हुए थे? सभी लोग फटाफट से पॉपअप आप सभी के सामने ओपन हुआ है, उस पर टिक कीजिएगा। अभी भी छह लोगों ने आंसर नहीं किया है, फटाफट से आंसर कीजिए। छह लोगों ने अभी भी आंसर नहीं किया है, चार लोगों ने आंसर गलत किया है। सारी की सारी रिपोर्ट हमारे सामने है। सेशन कंप्लीट होते ही आपके सामने आपकी परफॉर्मेंस भी आ जाएगी कि टोटल पूरे सेशन के दौरान आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं और कितने क्वेश्चंस गलत किए हैं। ये आपकी परफॉर्मेंस आपको बाद में परफॉर्मेंस वाले टैब में आप अपनी देख लीजिएगा, लेकिन अभी आंसर कीजिएगा। अभी भी दो लोग ऐसे हैं जिन्होंने आंसर नहीं किया है, दो लोगों ने अभी भी आंसर आपका यहाँ पर नहीं किया है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन यहाँ पर यह पूछा गया है कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि एसबीआई की बात करें, एसबीआई के सब्सिडरीज बैंकों की बात करें तो आपको याद होगा कि आठ टोटल सब्सिडरीज बैंक थे। आपको याद होगा State Bank of Saurashtra, State Bank of Indore, State Bank of Hyderabad, State Bank of Mysore, याद है ना? इन सभी बैंकों की बात करें टोटल आठ आपके यहाँ पर एसोसिएट्स बैंक थे या फिर सब्सिडरीज बैंक थे एसबीआई के। इन सभी बैंकों को नेशनलाइज किया गया था, इसके लिए एक एक्ट आपके यहाँ पर पास किया गया था और 1959 में 1959 में इन सभी बैंकों को नेशनलाइज आपके यहाँ पर किया गया था। तो सही जवाब इस क्वेश्चन का बनेगा 1959। आप सभी को याद होगा कि 1955 में 1955 में एसबीआई को रीनेम करके नेशनलाइज करके एसबीआई का एस्टेब्लिशमेंट हुआ था और उसके आठ सहयोगी बैंकों का नेशनलाइजेशन स्टैब्लिशमेंट 1959 में हुआ था। याद है सभी को? देन से यस कि हाँ सर बात समझ में आ गई। बहुत सारे लोगों ने, आठ लोगों ने क्वेश्चन का आंसर गलत किया है, तो जिन सभी ने लगभग क्वेश्चंस के आंसर गलत किए हैं तो मुझे बताइए कि हाँ सर बात समझ में आ गई है कि हमने गलती कहाँ पर की है। एक बार सभी लोग यस लिखकर बताएगा कि यस सर क्लियर है। 1935 RBI का एस्टेब्लिशमेंट होगा, reserve bank of India. 1949 RBI कब नेशनलाइज हुआ? RBI नेशनलाइज हुआ आपका 1949 में। 1955 अभी अभी डिस्कशन हमने यहाँ पर किया कि 1955 में एसबीआई की स्थापना आपकी यहाँ पर हुई और भारतीय banking system में पहला नेशनलाइजेशन, भारतीय बैंकों का पहला नेशनलाइजेशन 1969 में हुआ। क्लियर है सभी को? देन से यस। चलिए अगला क्वेश्चन, फटाफट से अगले क्वेश्चन पर आइए। क्वेश्चन को रीड कीजिए और बताइएगा सही जवाब। The first Indian bank to open a branch on foreign in on foreign soil was, यानी कि विदेश में, फॉरेन कंट्री में विदेशी शाखा ओपन करने वाला पहला भारतीय बैंक, फर्स्ट इंडियन बैंक जिसने विदेशी सरजमी पर अपनी पहली ब्रांच ओपन की। इस बैंक का नाम था bank of Baroda, bank of India, Punjab national bank, Allahabad bank या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। बताएगा सही जवाब। फॉरेन कंट्री में अपनी ब्रांच ओपन करने वाला पहला भारतीय बैंक, फर्स्ट बैंक जिसने फॉरेन कंट्री में अपनी ब्रांच ओपन की। फटाफट से बताएगा। 11 लोगों ने अभी भी आंसर नहीं दिया है। क्वेश्चन हम लोग यहाँ पर रीड कर चुके हैं, फटाफट फटाफट आंसर दीजिएगा। फॉरेन कंट्री में विदेशी सरजमी पर ब्रांच ओपन करने वाला पहला भारतीय बैंक, फर्स्ट इंडियन बैंक कौन सा था? चार लोग सही जवाब दे चुके हैं, एक स्टूडेंट ने गलत जवाब दिया है, सात लोगों ने अभी भी आंसर नहीं किया है। टिक कीजिए, जो पॉपअप आपके सामने है उसी पर टिक कर दीजिएगा, आंसर आपका वहीं पर आपको देना है। चैट पर आपको आंसर लिखकर या कमेंट करके नहीं बताना है। सभी लोग, तीन लोग अभी भी बाकी हैं, फटाफट से आंसर दीजिएगा। तीन लोग अभी भी बाकी हैं, फटाफट से आंसर दीजिएगा। दो लोग बाकी हैं, एक तो मैं ही हूं, बाकी एक स्टूडेंट और है। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का आपका यहाँ पर जो रहेगा वो रहेगा आपका, इस क्वेश्चन का सही जवाब बनेगा option number B, bank of India. Bank of India की बात अगर हम लोग यहाँ पर करें तो 1946, 1946, आज़ादी से एक साल पहले बैंक ऑफ इंडिया ने लंदन सिटी में अपनी एक ब्रांच ओपन की, जो कि किसी भी भारतीय बैंक के द्वारा फॉरेन कंट्री में ओपन की गई पहली ब्रांच थी। बैंक ऑफ इंडिया की अगर बात की जाए तो बैंक ऑफ इंडिया का एस्टेब्लिशमेंट 1906 में आपके यहाँ पर हुआ था। करंट में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा मुंबई सिटी में। करेक्ट है, then say yes and give me a big thumbs up कि हाँ सर सारी चीज़ें क्लियर हैं, then say yes. 1946 London city, first foreign branch by Indian bank, answer बनेगा बैंक ऑफ इंडिया। क्लियर है, मज़ा आ रहा है। ये जो क्विज वाला फीचर है ये आपको कैसा लगा, अपने रिएक्शंस मुझे देकर बताइएगा, थम्स अप वगैरह देकर, क्लैपिंग वगैरह करके बताइएगा कि ये जो क्विज वाला फीचर आप सभी को यहाँ पर देखने को मिल रहा है Embibe की एप्लीकेशन पर, ये फीचर आपको कैसा लगा मुझे लिखकर भी बता सकते हैं और अपने रिएक्शंस भी दे सकते हैं। Question number 3, Imperial Bank of India was nationalised in which year? Imperial Bank of India को कब आपका यहाँ पर नेशनलाइज किया गया था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को किस ईयर में आपका यहाँ पर नेशनलाइज किया गया था? आह, 1944, 1955, 1921, 1949 और 1935। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को किस ईयर में नेशनलाइज किया गया था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को कब आपका नेशनलाइज किया गया था? फटाफट से मुझे बताएगा सही जवाब। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को किस वर्ष नेशनलाइज किया गया था? कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है करिश्मा। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का बनेगा 1955। आप सभी को याद होगा कि 1955 तक इसका नाम था इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और 1955 में इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया को रीनेम किया गया। रीनेम करके रीनेम करके नाम इसको दिया गया State Bank of India. Rename और नेशनलाइजेशन दोनों एक ही साल में होंगे। इसको नेशनलाइज किया गया, भारत सरकार के अधीन आ गया, पहले ब्रिटिश सत्ता के अधीन था, फिर ये भारत सरकार के अधीन आया, तो नेशनलाइजेशन और रीनेमिंग एक ही साल हो जाएगा 1955। Imperial Bank of India 1955 is the right answer here. Correct है? करिश्मा कंफ्यूजन दूर हुई देन से यस कि हाँ सर बिल्कुल कंफ्यूजन दूर हुई है। वेरी गुड एवरीवन, किसी ने भी गलत जवाब नहीं दिया है, सबने सही आंसर दिए हैं। Next question, question number 4, Awadh Commercial Bank was founded in which year? Simple सा क्वेश्चन है इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री से कि अवध कमर्शियल बैंक की स्थापना कब हुई थी? अवध वाणिज्यिक बैंक या अवध कमर्शियल बैंक कब एस्टेब्लिश हुआ था? 1881 में, 1865 में, 1894 में, 1806 में या फिर 1895 में? फटाफट से बताएगा सही जवाब। अवध कमर्शियल बैंक की स्थापना कब हुई थी? 10 के 10 स्टूडेंट्स अभी भी किसी का भी आंसर नहीं आया है। ध्यान से क्वेश्चन को रीड कीजिए और आंसर यहां पर कीजिएगा कि अवध कमर्शियल बैंक को कब आपका यहां पर स्टैब्लिश किया गया था। सिंपल सा क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए। अवध कमर्शियल बैंक को कब स्टैब्लिश किया गया था? सिंपल सा क्वेश्चन है, बताओ सही जवाब। करेक्ट आंसर यहां पर क्या बनेगा? अवध कमर्शियल बैंक की बात यहां पर की जा रही है, ध्यान से सुनिएगा। करेक्ट आंसर 1881, 1881 में अवध कमर्शियल बैंक की स्थापना हुई, राइट। अभी भी 3 लोगों ने करेक्ट आंसर नहीं दिए हैं, 4 लोगों ने गलत जवाब दिए हैं, नोट कर लीजिएगा। 1865 में एस्टेब्लिश हुआ था इलाहाबाद बैंक, 1894 में एस्टेब्लिश हुआ था पंजाब नेशनल बैंक, 1806 जो बैंक आपका बनेगा बैंक ऑफ बंगाल, और 1895 वर्किंग शुरुआत हुई थी पीएनबी की। तो यहां पर करेक्ट आंसर बनेगा 1881। अवध कमर्शियल बैंक एस्टेब्लिश कहां पर किया गया था? तो अवध कमर्शियल बैंक फैजाबाद में, याद है फैजाबाद उत्तर प्रदेश। आज फैजाबाद जिले को अयोध्या के नाम से जाना जाता है, लेकिन उस समय इसे फैजाबाद में आपका एस्टेब्लिश किया गया था। क्लियर है? Option number A is the right answer here. Next question, in which year did the Hilton Young Commission recommended the establishment of the central bank? Question यहां पर यह पूछा गया है कि हमारे देश के सेंट्रल बैंक यानी कि RBI की स्थापना के लिए जो सुझाव है, ये सुझाव और ये सिफारिश हिल्टन यंग कमीशन या हिल्टन यंग कमेटी के द्वारा ये सिफारिश किस ईयर में आपके यहाँ पर दी गई थी? किस वर्ष हिल्टन यंग कमीशन ने केंद्रीय बैंक RBI की स्थापना के लिए आपके यहाँ पर सिफारिश की थी? ईयर आपके सामने है, बताइएगा सही जवाब। किसी भी स्टूडेंट ने अभी तक आंसर नहीं दिया है, एक स्टूडेंट ने आंसर दिया है और सही जवाब दिया है, एक स्टूडेंट ने गलत जवाब दिया है। बाकी लोग फटाफट फटाफट आंसर करें। पॉपअप आपके सामने ओपन हो गया होगा, उस पॉपअप पर क्लिक कीजिएगा और सही जवाब जो भी आपको लगता है, option number A, B, C, D और ई, जो भी आपको करेक्ट आंसर लगता है पॉपअप पर क्लिक कीजिए और आंसर अपना वहां पर मेंशन कीजिए। 5 लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिया है।
क्वेश्चंस का लेवल कैसा है कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। मतलब क्वेश्चंस के डिस्कशन से काफ़ी कुछ सीखने को मिल रहा है या नहीं, यस और नो लिखकर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर क्वेश्चन का लेवल लगता है कि बहुत लो है, बहुत आसान है, तो नेक्स्ट टाइम इसे थोड़ा सा इंक्रीज करने की कोशिश करेंगे। बट मेरे हिसाब से क्वेश्चन का लेवल काफ़ी ठीक है। आप लोग अपनी राय मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर दीजिएगा। सात लोगों ने क्वेश्चन का आंसर गलत दिया है, बाकी लोगों ने आंसर सही दिया है। तीन लोगों ने अभी तक इस क्वेश्चन का आंसर नहीं किया है। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जो आपका यहाँ पर बनता है वो आपका रहेगा 1926। आप लोग कंफ्यूज हैं। यहाँ पर क्वेश्चन ये पूछा गया है कि हिल्टन यंग कमीशन ने या हिल्टन यंग कमेटी ने RBI की स्थापना के लिए सुझाव कब दिया था, रिपोर्ट कब सौंपी गई थी? तो रिपोर्ट आपकी सौंपी गई थी 1926 में और उनके सुझावों के आधार पर 1934 में RBI एक्ट, RBI एक्ट आपका यहाँ पर लागू हुआ था और RBI एक्ट के अकॉर्डिंग RBI का एस्टेब्लिशमेंट होता है फर्स्ट अप्रैल 1935 में। क्लियर है मेरी बात सभी को? फर्स्ट अप्रैल 1935 RBI का हेडक्वार्टर आपका बनता है कोलकाता सिटी में और 1937 RBI का हेडक्वार्टर रिलोकेट होता है मुंबई में 1937 में। तो सिंपल सी बात थी, क्वेश्चन आपसे पूछा गया था। क्लियर है यहां तक? चलिए वेरी गुड। तो करेक्ट आंसर बनेगा 1926। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से आंसर दीजिएगा। Which was the first bank to introduce an ATM in India? Simple सा क्वेश्चन है। भारत में एटीएम पेश करने वाला पहला बैंक आपका यहां पर कौन था? एटीएम पेश करने वाला, एटीएम लॉन्च करने वाला first bank, Union Bank of India, HSBC, Standard Chartered Bank, ICICI और एचडीएफसी। फटाफट से आंसर दीजिएगा। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा? भारत में एटीएम को लॉन्च करने वाला सबसे पहला बैंक, मैंने कई बार आप सभी के साथ डिस्कस किया है। फटाफट से क्विज में मुझे बताइएगा। पॉपअप आपके सामने है, सही जवाब पर टिक कीजिएगा। एक स्टूडेंट ने गलत जवाब दिया है, पांच लोगों ने, छह लोगों ने सही जवाब यहां पर दिए हैं, बाकी लोग करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जो आपका यहां पर बनेगा वो आपका यहां पर रहेगा option number B is the right answer here. अब ऑप्शन नंबर बी की बात हम करें तो एचएसबीसी, एचएसबीसी का full form Hong Kong and Shanghai Bank Corporation. HSBC ने 1987 में, 1987 में मुंबई सिटी में अपनी ब्रांच में भारत का पहला एटीएम आपका यहाँ पर लॉन्च किया था। लेकिन एचएसबीसी एक फॉरेन बैंक है, यानी कि विदेशी बैंक है। अगर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि फर्स्ट इंडियन बैंक, पहला भारतीय बैंक जिसने भारत में एटीएम लॉन्च किया, तो आपका आंसर होगा मुंबई, सॉरी तो आपका आंसर होगा एसबीआई, जिसने मुंबई में पहला भारतीय एटीएम या किसी भी भारतीय बैंक के द्वारा स्टैब्लिश किया गया पहला एटीएम, तो आंसर आपका यहाँ पर बनेगा State Bank of India. Barclays नाम का एक बैंक है, बार्कलेज बैंक। बार्कलेज बैंक ने दुनिया का सबसे पहला एटीएम 1967 में किस सिटी में, तो लंदन सिटी यूके में दुनिया का सबसे पहला एटीएम 1967 में बाय दी बार्कलेज बैंक आपका इंस्टॉल किया गया था। क्लियर है? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने भारत का सबसे पहला टॉकिंग एटीएम आपके यहाँ पर लॉन्च किया था, यह भी याद रखिएगा। टॉकिंग एटीएम मतलब जो वॉइस रिकॉग्निशन सिस्टम पर आपका रन होता है। आजकल आप एटीएम में जाते हैं तो जब भी आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो एटीएम आपको जो भी दिशा निर्देश है, इंस्ट्रक्शंस है, वो आपको बोल कर बोलता है, राइट। जैसे कि आपने एटीएम उसमें डाला या फिर एटीएम को आपने उसमें स्वैप किया तो बोलता है welcome to HDFC ATM, please enter your password. तो अगर उसे आपसे आपका पासवर्ड मांगना है तो वो एटीएम बोलकर आपको बोलता है, सारे इंस्ट्रक्शंस वॉइस रिकॉग्निशन पर आपको सुनाई देते हैं। Please enter your amount, please wait, please collect your cash. तो these all are the talking ATMs, right. तो option number B is the HSBC is the right answer here. Next question, question number 7, plastic currency notes were first adopted by which country? दुनिया में सबसे पहले किस देश ने प्लास्टिक के करेंसी नोट्स को अपनाया था? यानी कि जैसे कि हमारे इंडिया में जो नोट्स आपके यहाँ पर चलते हैं करेंसी नोट, वो प्लास्टिक के नहीं होते, कागज़ के होते हैं, ठीक है, उसमें कॉटन का भी इस्तेमाल होता है, तो आसानी से उन्हें फाड़ा जा सकता है वो, या फिर वो भीग कर ख़राब हो सकते हैं। लेकिन दुनिया के सबसे पहली प्लास्टिक करेंसी यानी कि currency note plastic polymer notes की आपके यहाँ पर बनी हुई थी, ये किस कंट्री ने दुनिया के सबसे पहले प्लास्टिक पॉलीमर नोट्स आपके यहाँ पर इशू किए थे? चाइना ने, अर्जेंटीना ने, ऑस्ट्रेलिया ने, ऑस्ट्रिया ने या फिर अमेरिका ने? पांच लोगों ने अभी तक जवाब नहीं दिया है। फटाफट फटाफट सभी लोग आंसर करते हुए चलिएगा। करेक्ट आंसर सभी लोग फटाफट फटाफट आंसर कीजिएगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? छह लोगों ने अभी भी आंसर नहीं दिया है, दो लोगों ने आंसर, तीन लोगों के आंसर यहाँ पर गलत हो गए हैं। प्लास्टिक करेंसी नोट इशू करने वाला, प्लास्टिक पॉलीमर नोट्स उन्होंने इशू किए थे और सबसे पहले टेन डॉलर्स है ना यहाँ पर उन्होंने इशू किए थे प्लास्टिक के पॉलीमर नोट्स। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर जो बनेगा वो है ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। इंडिया ने भी अनाउंसमेंट किया था कि हम सबसे पहले दस रुपए के करेंसी प्लास्टिक नोट्स इशू करेंगे, बट ऐसा अभी तक हुआ नहीं है। उसकी जगह RBI ने डिजिटल करेंसी उससे पहले लॉन्च कर दी। भारत में जो डिजिटल करेंसी लॉन्च की गई उसका नाम है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी। आप सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी सीबीडीसी का इस्तेमाल कर सकते हैं ऑनलाइन पेमेंट्स के लिए। तो जिन लोगों ने आंसर नहीं दिए या जिनके आंसर गलत आए हैं, नोट कीजिएगा, Australia is the right answer here. Next question, question number 8, which bank started the first RRB यानी कि regional rural bank named Prathama Gramin bank. अगर हम बात करें रीजनल रूरल बैंकों की, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की, तो सबसे पहला क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक आरआरबी, फर्स्ट आरआरबी जो कि आपका एस्टेब्लिश हुआ था 1975 में एस्टेब्लिश हुआ था। तो सभी आरआरबीज को एस्टेब्लिश करने के लिए कुछ स्पॉन्सर्ड बैंक्स हुआ करते थे, स्पॉन्सर्ड बैंक।
स्पॉन्सर्ड बैंकों का काम होता था आरआरबीज की स्थापना, हिंदी में कहेंगे प्रायोजक बैंक। तो प्रथमा ग्रामीण बैंक जो भारत का सबसे पहला आरआरबी था, रीजनल रूरल बैंक था, इसका स्पॉन्सर्ड बैंक कौन सा था जिसने इस बैंक को शुरू किया था? तो बैंक ऑफ बड़ौदा इसका स्पॉन्सर्ड बैंक था, प्रायोजक बैंक, या इंडियन बैंक, या फिर Punjab national bank, Allahabad bank, या फिर सिंडिकेट बैंक। प्रथमा ग्रामीण बैंक स्टैब्लिश किया गया था मुरादाबाद उत्तर प्रदेश में। कहां पर? मुरादाबाद, मुरादाबाद उत्तर प्रदेश में इस बैंक को स्टैब्लिश किया गया था। इस बैंक का स्पॉन्सर्ड बैंक कौन सा बैंक था? इस बैंक का स्पॉन्सर्ड बैंक कौन सा बैंक था जिसने इसकी स्थापना में मदद की, हेल्प की? करेक्ट आंसर, सही जवाब syndicate bank, option number E is the right answer here. 1975 में जब प्रथमा ग्रामीण बैंक आपका स्टैब्लिश हुआ तब इसका स्पॉन्सर्ड बैंक सिंडिकेट बैंक था, बट करंटली सिंडिकेट बैंक आपका मर्ज हो चुका है, ये करंटली एग्जिस्ट नहीं करता। तो वर्तमान समय में जो पंजाब नेशनल बैंक है वो इसका स्पॉन्सर्ड बैंक है। लेकिन क्वेश्चन आपका यहाँ पर यह था कि विच बैंक स्टार्टेड, किस बैंक ने स्टार्ट किया था भारत का सबसे पहला रीजनल रूरल बैंक, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, प्रथमा ग्रामीण बैंक मुरादा उत्तर प्रदेश में? तो शुरू तो किया था सिंडिकेट बैंक ने ना। बात समझ में आ रही है? Then say yes everyone in comment section कि हाँ सर बात समझ में आ रही है, क्योंकि इस क्वेश्चन में 10 लोगों ने गलत जवाब दिए हैं, 10 लोगों ने इस क्वेश्चन का गलत जवाब दिया है। अब बात आपको क्लियर है, then say yes everyone कि हाँ सर बात अब क्लियर है। एक बार सभी लोग केनरा में sir no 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 no, Canara bank ने नहीं, सिंडिकेट बैंक था इसका सही जवाब। करिश्मा इसे नोट डाउन करो, Canara bank is not the right answer here. Currently Punjab national bank जो है वो इसका स्पॉन्सर्ड बैंक है और इससे पहले सिंडिकेट बैंक इसका स्पॉन्सर्ड बैंक था जब इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था। ठीक है करिश्मा, चलो next question, question number 9, which among the following was a public sector bank? Public sector का मतलब होता है सरकारी क्षेत्र का बैंक, राइट? तो निम्नलिखित में से कौन सा एक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बनता है, यानी कि सरकारी बैंक आपके यहाँ पर बनता है, पब्लिक सेक्टर बैंक बनता है। पब्लिक सेक्टर बैंक जिसमें मैक्सिमम शेयर होल्डिंग भारत सरकार की हो, ठीक है, क्लियर है? हाँ मर्ज, हाँ मर्ज तो ये हुआ है केनरा बैंक के साथ, वेरी गुड, हाँ ये बिल्कुल सही है Karishma. Bandhan bank, city union bank, Dhanlaxmi bank, Dena bank और आईडीएफसी बैंक या फिर आईडीएफसी फर्स्ट बैंक, इन पांच बैंकों में से कौन सा सरकारी क्षेत्र का बैंक था? एक गवर्नमेंट बैंक था, लेकिन अब ये बैंक भी आपका मर्ज हो चुका है। बताइएगा यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा। छह लोगों ने अभी भी जवाब आपके यहां पर नहीं दिए हैं, छह लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिया है। फटाफट फटाफट आंसर दीजिएगा। करेक्ट आंसर, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा पहले एक सरकारी बैंक था, अब ये मर्ज हो चुका है, एग्जिस्ट ही नहीं करता। करेक्ट आंसर फटाफट। तीन लोगों ने अभी भी आंसर नहीं दिए हैं, जिसमें से छह लोगों ने गलत जवाब दिए हैं, दिख रहा है?
छह लोगों ने गलत जवाब दिए हैं। इसके माध्यम से, इस फीचर के माध्यम से मुझे पता चल जाता है कि कितने लोगों ने गलत जवाब दिए हैं। शानदार फीचर है ये Embibe एप्लीकेशन का। मुझे पता चल जाता है कितने लोगों ने गलत जवाब दिए हैं। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जो आपका यहाँ पर बनता है वो है आपका देना बैंक। देना बैंक पहले आपका एक सरकारी बैंक था, लेकिन अब देना बैंक एग्जिस्ट नहीं करता, ये बैंक मर्ज हो चुका है। IDFC bank, Dhanlaxmi bank, city union और बंधन बैंक ये हमेशा प्राइवेट सेक्टर बैंक ही रहे हैं, निजी बैंक ही रहे हैं। देना बैंक का एस्टेब्लिशमेंट आपका हुआ था 1938 में, 1938 में। इसका हेडक्वार्टर हुआ करता था आपका मुंबई शहर में। तो इनमें से जो सरकारी बैंक था वो देना बैंक था, बाकी सभी तब भी और आज भी प्राइवेट सेक्टर बैंक ही हैं। Next question, which of the following schemes was formulated by RBI? निम्नलिखित में से कौन सी योजना RBI के द्वारा फॉर्मुलेट की गई थी या RBI के द्वारा तैयार की गई थी? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, फटाफट से मुझे आंसर दीजिएगा। इनमें से कौन सी योजना या कौन सी स्कीम RBI ने आपकी फॉर्मुलेट की थी? बैंकिंग ऑम्बुड्समैन स्कीम यानी कि बैंकिंग लोकपाल योजना, जन धन योजना, मुद्रा बैंक योजना, अटल पेंशन योजना या फिर उड़ान स्कीम। फटाफट। <clears throat> नौ लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिए हैं, आठ लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिए हैं, सात लोग, छह लोग, पांच लोग, पांच लोगों ने अभी भी जवाब नहीं दिए हैं। जल्दी जल्दी फटाफट, डू इट फास्ट. कौन सी योजना RBI के द्वारा बनाई गई योजना है? चार लोगों ने अभी भी आंसर नहीं दिए हैं। आंसर दीजिए each and every one and do like the session, मतलब थम्स अप करते हुए चलिएगा। सेशन अच्छा लगे, क्वेश्चन का लेवल अच्छा लगे तो थम्स अप वम्स अप करते हुए चलिएगा भाई। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर बनेगा बैंकिंग ऑम्बुड्समैन स्कीम, बैंकिंग लोकपाल योजना। इंडिया में अगर हम बात यहाँ पर करें तो बैंकिंग लोकपाल योजना इसलिए आपके यहाँ पर शुरू की गई थी कि अगर हमें अपने बैंकों से अगर कोई शिकायत है या भारत का जो banking system है अगर उनके द्वारा दी जाने वाली सर्विसेज अच्छी नहीं है या हमें अगर अपने बैंक से कोई शिकायत है तो हम कंप्लेन वहां पर कर सकते हैं, राइट। तो बैंकिंग ऑम्बुड्समैन स्कीम सबसे पहले इंडिया में जो शुरू हुई थी वो 1995 में आपकी यहाँ पर शुरू हुई थी पायलट प्रोजेक्ट के तहत। फिर आगे चल के इसे बड़े पैमाने पर इंडिया में 2006 में आपका यहाँ पर लागू किया गया था। बैंकिंग ऑम्बुड्समैन स्कीम 2006 बड़े पैमाने पर हिंदुस्तान में सभी बैंकों में इसे इंप्लीमेंट किया गया। अगर बैंक आपकी बात नहीं सुनता है, आपकी शिकायत नहीं सुनता है और आपको अगर बैंक की वजह से कोई फाइनेंशियल नुकसान हुआ है, लॉस हुआ है, तो एक महीने के बाद आपने बैंक में कंप्लेन की, एक महीना गुजर गया और आपकी कंप्लेन अभी तक रिजॉल्व नहीं हुई, आपका पैसा आपको नहीं मिला, आपके खाते से पैसा गलत तरीके से काट लिया गया फॉर एग्जाम्पल, तो आप ऐसी कंडीशन में बैंकिंग ऑम्बुड्समैन के पास फ्री ऑफ कॉस्ट क्या कर सकते हैं, कंप्लेन कर सकते हैं, राइट। आगे चल के 2021 में बैंकिंग ऑम्बड्समैन स्कीम, बैंकों की शिकायत से संबंधित banking ombudsman scheme, then NBFC ombudsman scheme, NBFCs जो आपको अगर एनबीएफसी से शिकायत है, एनबीएफसी मतलब Muthoot finance, Manappuram gold loan, Bajaj finance, जो बैंक तो नहीं है लेकिन बैंकों की तरह लोन वगैरह उधार देते हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशंस को एनबीएफसीज बोलते हैं। अगर आपको इनसे शिकायत है तो इनके लिए एक अलग ऑम्बड्समैन स्कीम थी, एनबीएफसी ऑम्बड्समैन स्कीम, और साथ ही साथ डिजिटल ऑम्बड्समैन स्कीम। जब से हमारे देश में डिजिटल, डिजिटल ऑम्बड्समैन स्कीम, तो जब से हमारे देश में डिजिटल ट्रांजैक्शन बड़ी तेजी से बढ़े हैं तो डिजिटल ऑम्बड्समैन स्कीम भी आई है, जिसके तहत अगर आपने किसी थर्ड पार्टी कंपनी से या एप्लीकेशन से ऑनलाइन पेमेंट किया है और ऑनलाइन पेमेंट अगर आपका नहीं हुआ, आपको उसकी शिकायत करनी है, तो ऐसी कंडीशन में डिजिटल ऑम्बड्समैन स्कीम भी थी। अब ये तीनों की तीनों ऑम्बड्समैन स्कीम मर्ज कर दी गई हैं, banking ombudsman scheme, NBFC ombudsman scheme और डिजिटल ऑम्बड्समैन स्कीम, तीनों ऑम्बड्समैन स्कीम को मर्ज कर दिया नाइनटीन ट्वेंटी, सॉरी, 2021 में और नाम दिया गया इंटीग्रेटेड ऑम्बड्समैन स्कीम। तो अब भारत में अलग-अलग नहीं है, banking ombudsman scheme, NBFC ombudsman scheme और digital transaction ombudsman scheme, no. अब तीनों को मर्ज करके 1921 में नाम दिया गया इंटीग्रेटेड ऑम्बड्समैन स्कीम। आप किसी भी चीज से संबंधित कंप्लेन कर सकते हैं। सारी चीजें क्लियर हैं? देन से यस एवरीवन कि यस सर, यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं, तो एक बार यस लिखकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। 10 एमसीक्यूज के बाद आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, in which year was the Bank of Baroda established? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बहुत ही आसान क्वेश्चन कि बैंक ऑफ बड़ौदा जो कि एक पब्लिक सेक्टर बैंक है, सरकारी बैंक है, जगह जगह आपने बैंक ऑफ बड़ौदा की ब्रांचेस देखी होंगी। मुझे बताइए कि इस बैंक की स्थापना कब हुई थी? इस बैंक की स्थापना कब हुई थी? ईयर आपको यहां पर बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होगा। 13 लोग यहां पर अभी भी किसी ने आंसर यहां पर नहीं दिया है, 12 लोगों ने अभी तक आंसर नहीं दिया है। फटाफट से 11 लोग, 10, 8, 8 लोगों ने अभी तक आंसर नहीं दिया भाई, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। 7 लोगों ने आंसर नहीं दिया। डॉली भार्गव जी, पॉपअप पर आंसर देना है, चैट पर आंसर नहीं देना है डॉली, ओके। तो डियर डॉली, आप फटाफट फटाफट आ, जो पॉपअप आपके सामने ओपन है क्विज वाला, उस पर टिक कर दीजिएगा जो भी आपको ऑप्शन करेक्ट लगे, ए बी सी डी और ई। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का जो आपका यहाँ पर रहेगा वो आपका रहेगा 1908, 1908। 1908 में बैंक ऑफ बड़ौदा स्टैब्लिश हुआ था और पंजाब एंड सिंध बैंक की स्थापना भी आपकी 1908 में ही आपकी यहाँ पर हुई थी। 1906 में बैंक ऑफ इंडिया।
केनरा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक, ये तीनों बैंक एस्टेब्लिश हुए थे। 1907 में इंडियन बैंक एस्टेब्लिश हुआ था। 1911 में सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई थी और 1919 में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया को स्टैब्लिश किया गया था। राइट, क्लियर है सभी को? ओके देन एवरीवन, बिल्कुल सही। Next question, question number 12, Which of the following is the correct regarding the Bank of Hindustan? अगर हम बैंक ऑफ हिंदुस्तान की बात करें, हमने history of the Indian banking system में इसके बारे में पढ़ा है, बैंक ऑफ हिंदुस्तान, ठीक है। तो अगर हम बैंक ऑफ हिंदुस्तान की बात करते हैं तो कौन सा ऑप्शन बैंक ऑफ हिंदुस्तान के बारे में सही है? पहला, the bank was established in Calcutta. Bank of Hindustan की स्थापना कलकत्ता में हुई थी under the British management. Bank of Hindustan liquidate हो गया था, मतलब कि ये बैंक बंद हो गया था, असफल हो गया था अठारह सौ उनतीस से बत्तीस के बीच में। इस बैंक का एस्टेब्लिशमेंट 1770 में हुआ था। Both B and C and all of the above. बताइएगा सही जवाब कि कौन सा विकल्प सही है। पांच लोगों ने अभी भी इस क्वेश्चन का सही जवाब नहीं दिया है, जबकि आठ लोगों ने इस क्वेश्चन का गलत जवाब दिया है। <clears throat> ऑलरेडी दो क्लासेस कंप्लीट कर चुका हूं। जिनको नहीं पता या जिन लोगों ने गलत जवाब यहां पर दिए हैं उसका कारण ये है कि आप लोगों ने इंडियन बैंकिंग हिस्ट्री जो थ्योरी क्लासेस आपकी चल रही हैं लाइव 4 पीएम पर, वो क्लासेस आपने नहीं देखी हैं। ये क्लासेस अभी भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिल जाएंगी, जाकर ज़रूर देख लीजिएगा। और कल से जो भी लाइव क्लासेस आपकी यहाँ पर शुरू हो रही हैं उन लाइव क्लासेस को आपको लाइव ज्वाइन करना है। सभी लोग से यस एवरीवन, यस सर, कल से 4 पीएम पर हम इन क्लासेस को, एप्लीकेशन की थ्योरी क्लासेस को लाइव ज्वाइन करेंगे। तीन महीने का बैच है और मैं ये गारंटी आपको देता हूं कि आफ्टर द थ्री मंथ्स आप bankingawareness, फाइनेंशियल अवेयरनेस में निपुण हो जाएंगे, एक्सीलेंट परफॉर्मेंस आपकी हो जाएगी, क्योंकि आप कॉन्सेप्ट पूरी तरह से समझ चुके होंगे। करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें, दस लोगों ने गलत जवाब दिया है, ओनली बी एंड सी। आप लोग मात पता कहां पर खाए हो, मैं बताता हूं। B and C, why not A? क्योंकि मैक्सिमम लोगों ने यही सोचा कि ऑप्शन नंबर ए भी तो सही है। हाँ बिल्कुल सही है कि बैंक ऑफ हिंदुस्तान का एस्टेब्लिशमेंट कलकत्ता में हुआ था, बिल्कुल करेक्ट है सर, है ना? नहीं, कलकत्ता में हुआ था under the British, wrong, under the European management. एक शब्द की वजह से ये ऑप्शन गलत है। यूरोपियन का मतलब है यूरोपियन कंट्रीज के ट्रेडर्स के द्वारा इसको स्टैब्लिश किया गया था, और यूरोपियन कंट्रीज में ब्रिटिशर भी आते हैं, फ्रांसीसी फ्रेंच भी आते हैं, डच भी आते हैं, पुर्तगाली भी आते हैं।
इन सबको मिलाकर होता है यूरोपियन मैनेजमेंट, ना कि अकेले ब्रिटिश मैनेजमेंट। तो ब्रिटिश मैनेजमेंट आ गया, ये गलत हो गया। ये बैंक असफल हुआ, फेल हुआ उन्नीस सौ अठारह सौ उनतीस से बत्तीस के बीच में, सही है। एस्टेब्लिशमेंट हुआ 1770 में, सही है। कलकत्ता में एस्टेब्लिशमेंट हुआ, ये भी सही है, but not under the British management, correct है। तो only B and C is the right answer here. Confusion कहाँ हुई और दिक्कत कहाँ हुई और कहाँ आप असफल हुए, सबको क्लियर है? देन से यस कि हाँ सर पॉइंट क्लियर हो गया। तभी मैं कहता हूँ लाइव क्लासेस लगाने की ज़रूरत है। ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, फिर हम बाद में पछताएंगे। Next, which is the largest public sector bank in India as of January 2023। अगर हम जनवरी 2023 तक के डेटा की बात करें तो इसके हिसाब से सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक यानी कि सरकारी बैंक आपका यहाँ पर कौन सा है according to the market capitalisation? Bharat का सबसे बड़ा public sector bank according to the market capitalisation और डिपॉजिट्स, कस्टमर बेस, कौन सा बैंक भारत का सबसे बड़ा बैंक आपके यहाँ पर बनता है? मुझे नहीं लगता कि इसमें किसी को कोई डाउट होगा। और एक ही स्टूडेंट ने अभी तक गलत जवाब दिया है, चार लोगों ने जवाब ही नहीं दिया है। भाई चार लोग कौन से हैं भाई जिनको ये क्वेश्चन का आंसर नहीं मिल रहा है? अगर आंसर नहीं याद है तो भी कोशिश कीजिए, कॉमन सेंस का इस्तेमाल कीजिए, आप क्वेश्चन करेक्ट कर पाएंगे। दो लोग अभी भी बाकी हैं, फटाफट से आंसर दीजिएगा। एक ही स्टूडेंट ने आंसर गलत यहाँ पर किया है। State bank of India SBI, ये भारत का वर्तमान समय में सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर लेंडर आपका यहाँ पर बनता है, बैंक बनता है, हेडक्वार्टर बनेगा मुंबई में। Next question 14, which was the first entity to receive a payments bank license from the Reserve Bank of India? हमने उस दिन फर्स्ट क्लास में इसका डिस्कशन किया था, लाइसेंसिंग सिस्टम के बारे में डिस्कशन किया था, पेमेंट्स बैंक के बारे में थोड़ा मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स बताए थे। तो मुझे बताएगा कि RBI से भुगतान बैंक का लाइसेंस प्राप्त करने वाला पहला बैंक आपका यहाँ पर कौन था? फर्स्ट बैंक जिसे यहाँ पर पेमेंट्स बैंक का लाइसेंस मिला था RBI से। वेरी गुड करिश्मा, करिश्मा हमें बता रही हैं कि SBI की एप्लीकेशन, मोबाइल एप्लीकेशन का नाम है योनो एप्लीकेशन, बिल्कुल सही है। Payments bank, NSDL payment bank, Jio payments bank, Airtel payments bank और फिनो पेमेंट्स बैंक, बताइएगा सही जवाब। सभी लोग फटाफट फटाफट आंसर दीजिए। कमेंट सेक्शन में भी आप लोग कुछ एक्स्ट्रा डिटेल बताना चाहें तो आप बता सकते हैं। कमेंट सेक्शन में भी एक्स्ट्रा डिटेलिंग की बात करें, करेक्ट आंसर आपका यहाँ पर बनेगा Airtel payment bank. Airtel payment bank is the first bank जिसे आपका यहाँ पर पेमेंट्स बैंक के लिए लाइसेंस मिला था। हेडक्वार्टर आपका यहाँ पर इस बैंक का कहाँ बनेगा? इसका हेडक्वार्टर आपका यहाँ पर बनेगा न्यू दिल्ली में। ये भी आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट बनेगा। अगर स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात की जाएगी तो स्मॉल फाइनेंस बैंक में सबसे पहला स्मॉल फाइनेंस बैंक आंसर क्या बनेगा? Capital small finance bank, capital small finance bank, right, clear है। कब यहाँ पर यह लाइसेंसिंग सिस्टम शुरू हुआ था? तो 2015 में पेमेंट्स बैंक और स्मॉल फाइनेंस बैंकों को लाइसेंस देना शुरू किया गया था, करेक्ट है ना। 100 करोड़ की बात अगर हम लोग यहाँ पर करें तो पेमेंट्स बैंक के लिए पेमेंट्स बैंक के लिए जो मिनिमम पेड अप कैपिटल है वो आपकी बनेगी 100 करोड़, सही है। और स्मॉल फाइनेंस बैंकों के लिए जो पेड अप कैपिटल आपकी यहाँ पर बनेगी वो बनेगी 200 करोड़। साथ ही साथ ये भी याद रखिएगा, यहाँ से एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बने हैं, ध्यान रखिएगा। क्लियर है सभी को? ओके then आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर, चलो ये तो क्वेश्चन हो गया ना एयरटेल पेमेंट बैंक। चलिए आगे बात करते हैं question number 15। In which year was Bharatiya Mahila Bank merged with the State Bank of India? Simple सा क्वेश्चन है। इसके बारे में मैंने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में indian banking system history class 1 class 2 discussion हम लोगों ने यहाँ पर किया था, इसलिए मैं कहता हूँ थ्योरी क्लासेस आप लोग डेली बेसिस पर लगाइए, उससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। भारतीय महिला बैंक की अगर हम बात करें, इसका merger State Bank of India के साथ कब हुआ था, किस ईयर में हुआ था, किस तारीख और किस वर्ष में भारतीय महिला बैंक एसबीआई के साथ मर्ज हुआ था? सभी लोग आंसर दीजिएगा। एक्स्ट्रा फैक्ट्स अगर आपको डिस्कस कर रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बता सकते हैं। करेक्ट आंसर की बात करें क्वेश्चन नंबर 15, करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का बनेगा 1 अप्रैल 2017। ध्यान से सुनिएगा, 1 अप्रैल 2017 में पांच associates bank of SBI, SBI के पांच सहयोगी बैंक जिसमें State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore और State Bank of Mysore. State Bank of Mysore, State Bank of Travancore, State Bank of Patiala, State Bank of Hyderabad और State Bank of Bikaner and Jaipur, ये पांच एसबीआई के सहयोगी बैंक प्लस भारतीय महिला बैंक। भारतीय महिला बैंक फाउंडेड इन 2014, ठीक है, headquarter located in New Delhi. इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर था? इसका हेडक्वार्टर था न्यू दिल्ली में। इस बैंक को भी मर्ज कर दिया गया था एसबीआई के साथ। तारीख एक ही है इन सभी बैंकों के मर्जर की कि जो फाइनेंशियल ईयर की स्टार्टिंग आपकी यहाँ पर होती है 1 अप्रैल 2017। इन सभी बैंकों का बिजनेस किसका हुआ, इन सभी बैंकों का कस्टमर किसके हो गए, सब एसबीआई के कस्टमर आपके यहाँ पर हो जाएंगे। Option number C is the right answer here. बहुत सारे लोगों को Embibe एप्लीकेशन के फीचर्स भी नहीं पता है और किस तरीके से Embibe एप्लीकेशन को यूज़ करना है ये भी आपको नहीं पता है। जिस तरीके से हम यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हैं, आप घर बैठे ये प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस करने के लिए इससे पहले हमें लर्न करना होगा, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के कॉन्सेप्ट समझने होंगे, अलग-अलग टॉपिक्स के बारे में पढ़ना होगा। वो कैसे होगा चलिए मैं आपको इसके बारे में भी बता देता हूं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स में एक कन्फ्यूज़न है कि आखिर Embibe एप्लीकेशन को यूज़ कैसे करना है। तो चलिए हम वापस से चलते हैं Embibe एप्लीकेशन पर और मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि इसका इस्तेमाल आपको कैसे करना है। इसके इस्तेमाल करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, Embibe एप्लीकेशन पर आना है और सबसे पहले तो आपको अपना गोल यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। आपको गोल एक बात याद रखनी है कि आप बैंकिंग एग्जामिनेशंस के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपका गोल बैंकिंग एग्जामिनेशन यहाँ पर सेट होना चाहिए। क्लियर है मेरी बात?
फिर आप जिस भी करीबी बैंक एग्जाम को यहाँ पर फॉलो कर रहे हैं वो आप कर सकते हैं, या फिर आप सभी बैंक के एग्जामिनेशंस के लिए भी जा सकते हैं, ठीक है। तो आप बैंक के एग्जामिनेशन अपना सिलेक्ट करने के बाद आप मेन पेज पर आ जाएंगे और सबसे पहले आएगा आपके पास लर्न टैब। लर्न टैब पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर अलग-अलग कॉन्सेप्ट सीख सकते हैं, लाइव क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। सभी subjects, quant, reasoning, English, general awareness, computer, इन सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड जो लाइव क्लासेस होंगी वो आपको यहाँ पर नजर आ जाएंगी। आप लाइव क्लासेस पर जाकर क्या करेंगे, रजिस्टर करेंगे। रजिस्टर करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको रजिस्टर नाउ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। और रजिस्टर नाउ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर क्लास को लाइव यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। क्लास की लाइव लिंक आपके पास आ जाएगी जिसके माध्यम से आप क्लास को ज्वाइन कर पाएंगे। लर्निंग वाले फेज में आपके सामने ये सभी ट्रेनिंग वीडियोस भी आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड ट्रेनिंग वीडियोस हैं जिस पर क्लिक करके आप क्या कर सकते हैं, सीख सकते हैं। साथ ही साथ आप यहाँ पर प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। एक्सप्लेनर्स वीडियो भी आपके सामने है जिसमें आप बहुत कुछ सीख सकते हैं, अलग-अलग टॉपिक्स से related, simplification, number system, average, ठीक है, ये सारी के सारी क्लासेस। इसके अलावा जब आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको Embibe classes for the seven next seven days की क्लासेस आपको यहाँ पर दिख जाएंगी। जैसे कि अगर मैं बात करूँ ट्वेल्थ ऑफ मई की, तो जितने भी लोग यहाँ पर लाइव हैं फटाफट से बारह तारीख की क्लास को आपको यहाँ पर क्या करना है, रजिस्टर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा ट्वेल्व मई फोर पी एम। इसी समय कल की अगर मैं बात करूं बारह मई को, तो हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं reserve bank of India part one, जिसमें हम RBI की हिस्ट्री, RBI के बारे में डिटेल फैक्ट्स प्लस एमसीक्यूज इस क्लास में आपको देखने को मिलेंगे। तो कल भी सभी लोग लाइव ज्वाइन कर रहे हैं ना, से यस एवरीवन। और फटाफट से सभी लोग यहाँ पर क्लास को फटाफट से रजिस्टर करो। रजिस्टर करने में कुछ नहीं है, आपको सिंपली रजिस्टर नाउ पर क्लिक आपको कर देना है। इससे होगा क्या कि आपके पास लाइव लिंक की क्लास की लाइव लिंक आपके पास पहुंच जाएगी और आपको क्लास शुरू होने से पहले भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे, आपकी क्लास वो छूटेगी नहीं। क्लियर है? अभी तक दीपिका हमारी टोटल ये तीसरी क्लास है, this is the third class, right. आठ मई से क्लासेस शुरू हुई हैं और ये तीसरी क्लास है। कल हम चौथी क्लास यहाँ पर लेंगे, फोर्थ क्लास, जो कि होगी reserve bank of India part one का सेशन कल हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सभी लोग फटाफट से जाकर क्लास को रजिस्टर जरूर करें, सभी लोग, ईच एंड एवरी वन, सभी लोग क्लास को रजिस्टर करेंगे। अगले सात दिनों की क्लासेस को आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, रजिस्टर कर सकते हैं। आपको एक एक करके सारी क्लासेस देखने को मिल जाएंगी। सीखने के लिए जैसे कि मैंने आपको बताया टॉपिक वाइज वीडियोस आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। और जब आप यहाँ पर लर्निंग वाले फेज से काफ़ी कुछ सीख लेते हैं तब आपको आना है प्रैक्टिस वाले फेज पर। जिस तरीके से आज हम क्विज क्लास ले रहे हैं, क्विज के माध्यम से प्रैक्टिस कर रहे हैं, उसी तरह से आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्रैक्टिस टैब पर आपको क्लिक करना है और इन सभी बुक्स से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये किताबें आपको परचेस करने की ज़रूरत नहीं है, इनमें से किसी भी किताब financial and insurance awareness and current affairs, इस किताब से आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है।
Past year MCQs of LIC, IBPS and other exams, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर क्लास के क्वेश्चंस मिल जाएंगे और आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रैक्टिस पर क्लिक करना है। तो पिछले सालों में जो यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए हैं from the banking segment, financial awareness, insurance awareness, वो सारे क्वेश्चंस आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्लासेस में देखने को मिल जाएंगे। क्वेश्चंस को आप लोग यहाँ पर अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है? तो ये आप कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, इसके लिए आपको कोई भी पेमेंट करने की कोई आवश्यकता नहीं है, राइट। तो आप यहाँ पर आ सकते हैं प्रैक्टिस वाले टैब पर। एक बुक मैंने आपको ओपन करके दिखा दी कि आप कैसे प्रैक्टिस कर सकते हैं बुक्स की। इसके अलावा आप टॉपिक वाइज प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, number system, simplification, average, percentage, ठीक है, क्वांट एप्टीट्यूड की किताबें ये आपकी यहाँ पर रहेंगी, ठीक है। For specially for the reasoning chapters from the IBPS, RRB officer scale 1, alphabet test, verbal analogy, verbal classification, coding decoding, ठीक है, रीजनिंग की बुक्स आपके सामने है प्रैक्टिस के लिए। इसी तरह से इंग्लिश लैंग्वेज की बुक्स आपके सामने है, मेंस को टारगेट, जनरल अवेयरनेस की बुक्स आपके सामने है। ये चार बुक्स आपको यहाँ पर प्रैक्टिस के लिए मिल जाती हैं, ठीक है। साथ ही साथ आप ये भी कर सकते हैं कि जो Embibe की बिग बुक है उसकी प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। सर ये बिग बुक क्या है? हर सब्जेक्ट की एक बिग बुक है, computer knowledge, English, general awareness, quant और रीजनिंग। बिग बुक बेसिकली क्या है? General awareness. Big book basically बहुत सारे हजारों क्वेश्चंस की एक किताब है। फॉर जनरल अवेयरनेस की अगर मैं बात करूं तो हजारों क्वेश्चंस की एक पर्टिकुलर बुक है। अगर ये फिजिकल फॉर्म में होती, पेपर फॉर्म में होती तो कम से कम इतनी मोटी बुक होती, ठीक है। तो फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर आते हैं और आप मान लेते हैं कि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं बैंकिंग अफेयर्स के टॉपिक्स की, बैंकिंग एंड फाइनेंशियल अवेयरनेस के टॉपिक्स की, आप इस पर टिक करेंगे और इस तरीके से टॉपिक वाइज आप प्रैक्टिस यहाँ पर कर पाएंगे, ठीक है। क्लियर है मेरी बात? इकोनॉमी के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, जीके के क्वेश्चंस आप प्रैक्टिस कर सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशन, पर्सनैलिटीज, इवेंट्स बात हम यहाँ पर करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं करीब करीब पाँच हज़ार five thousand two hundred and eighty nine questions from the twenty nine books, उनतीस किताबों से पाँच हज़ार से भी ज़्यादा क्वेश्चंस इस टॉपिक्स में शामिल किए गए हैं। प्रैक्टिस पर आपको यहाँ पर टिक करना है और आपकी प्रैक्टिस यहाँ पर शुरू हो जाएगी। तो आप एक एक करके टॉपिक वाइज यहाँ पर क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर पाएंगे। क्लियर है? तो बिग बुक के सारे chapters topic wise, section wise आप यहाँ पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। हाँ डॉली, अभी ये सारी की सारी क्लासेस फ्री हैं, आप इसका फ्री ऑफ कॉस्ट लाभ उठा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। प्रैक्टिस के बाद आप टेस्ट टैब पर भी आ सकते हैं, जहां पर आप मॉक टेस्ट यहां पर देख सकते हैं, एक रियल मॉक टेस्ट, ठीक है। मेंस 2021 का मॉक टेस्ट है, IBPS officer scale 1, mock test 1, mock test 2, mock test 3, mock test 4, mock test 5।
है ना। मॉक टेस्ट आपको तब देने हैं जब आप प्रैक्टिस अच्छे से कर चुके हो, आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो, तो आप यहाँ पर मॉक टेस्ट दे सकते हैं और अपनी तैयारी कितनी बेहतर है उसे आप पहचान सकते हैं। ठीक है एवरीवन, तो आप सभी लोग आज थोड़ा वक्त दीजिएगा, थोड़ा सा टाइम निकालिएगा Embibe के फीचर्स को एक्सप्लोर करने के लिए, Embibe एप्लीकेशन को एक्सप्लोर करने के लिए। आप अपनी परफॉर्मेंस भी चेक कर सकते हैं इस एप्लीकेशन के माध्यम से। तो अभी आपको मैंने जो कुछ फीचर्स यहाँ पर बताए हैं, आई होप कि आपको ये सारे फीचर्स समझ में आए होंगे। जैसे जैसे आप बेहतर होते जाएंगे वैसे वैसे आपकी अचीव जर्नी और बेहतर होती जाएगी। ठीक है, आपने कितने प्री असेसमेंट टेस्ट आपने यहाँ पर दिए हैं, ठीक है, लर्निंग वाले सेक्शन में आपने कितना क्या दिया है, सर्टिफिकेशन टेस्ट आपको मिल जाएगा, इंप्रूवमेंट की कहाँ आपको ज़रूरत है, अगर आप कुछ सब्जेक्ट्स में वीक हैं तो ये आपकी एक अचीव जर्नी है जिसमें वो आपको यहाँ पर बता देगा कि आप किन सब्जेक्ट्स में वीक हैं, उसका कंप्लीट एनालिसिस और ग्राफ के माध्यम से आपको बताएगा कि आपको किन सब्जेक्ट्स में इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, कहाँ पर आप वीक हैं, कहाँ पर आप स्ट्रांग हैं, उसका एक कंप्लीट एनालिसिस आपको यहाँ पर अचीव जर्नी में देखने को मिल जाएगा, जिससे आपको आपके द्वारा दिए गए मॉक्स का खुद आपको यहाँ पर एनालिसिस करने की ज़रूरत नहीं है। ये एप्लीकेशन खुद आपका एनालिसिस करके आपको देगी, जिससे आप समय-समय पर ये जान सकेंगे कि आप की तैयारी किस दिशा में आगे बढ़ रही है। Embibe के फीचर्स के लिए एक थम्स अप तो बनता है, एक बार सभी लोग थम्स अप यहाँ पर ज़रूर कर दीजिएगा।